हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग, जय CLC. मैं आपका स्वागत करता हूं CLC के बहुत ही शानदार क्रैश कोर्स में। क्रैश कोर्स का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इसके तीन महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट Features शेयर करने जा रहा हूं, जिसमें सबसे पहला है, हम लोग per day one topic discuss करेंगे पूरी कंप्लीट थ्योरी के साथ। दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर ये है प्यारे बच्चों, हम लोग इसमें 2013 से लेकर के 2020 तक के NEET के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस साथ में डिस्कस करेंगे। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट, और यदि हम लोगों को बहुत ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं तो आप हमारी गुरुनीति आप हमारी गुरुनीति यूट्यूब पे जाकर के वहां डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ फाइल मिलेगी, वहां क्वेश्चंस मिलेंगे और उनका आप अच्छे से डिस्कशन पूरा का पूरा देख सकते हैं। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें आप और इसका शानदार फायदा उठाएं। ओके, तो हम शुरू करते हैं हमारा आज का पहला लेक्चर। आपको एक बात और बता दूं, हम लोगों ने यहाँ पे जो फर्स्ट जो टॉपिक लिया है उसमें है units and dimension, units and measurement. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे वेक्टर, और नेक्स्ट डे अपन करेंगे वन डी। उसके बाद वन डी के दो लेक्चर होने हैं, फिर अपन टू डी मोशन शुरू करेंगे और फिर आपका है रिलेटिव मोशन। तो इस तरह से हम लोग यहाँ से गो थ्रू चलेंगे, ठीक है। ध्यान रखना है पूरी थ्योरी को हम यहाँ पीपीटी के माध्यम से आगे बढ़ाएंगे, सारी थ्योरीज थ्योरीज अपन यहाँ कंप्लीट करेंगे और क्वेश्चंस भी काफी मात्रा में जितने भी आपके अभी तक के NEET में क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं उनके आसपास की थ्योरी के साथ पूरा का पूरा यहाँ टॉपिक हम कवर करेंगे। आपको बहुत अच्छे से केवल ढंग से समझना है, सुनना है और उसके बाद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। तो करें शुरू आगे। ओके, तो आज का हमारा टॉपिक है यूनिट्स एंड मेजरमेंट, और जिसमें स्टार्ट अपन करते हैं फिजिकल क्वांटिटी से, भौतिक राशियों से। तो आपको मालूम है भौतिक राशियां किसे कहते हैं, फिजिकल क्वांटिटी किसे कहते हैं। सिंपल सी बात देखो कि भौतिकी के आधारभूत नियमों, जो भी हमारे भौतिकी के आधारभूत नियम होते हैं, जो बेसिक आपके प्रिंसिपल होते हैं, लॉज होते हैं, उनकी कंप्लीट व्याख्या के लिए आवश्यक राशियां भौतिक राशियां कहलाती है। जैसे आपने एग्जाम्पल लिया है, लंबाई है, द्रव्यमान है, बल है, वेग है, ऐसे। और किसी राशि को रिप्रेजेंट करने के लिए हमको क्या चाहिए, उसमें आप देखिए सबसे पहले तो उसको हम लोग लिखते हैं भौतिक राशि के परिमाण से। परिमाण शब्द जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप सबसे पहले इस पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। परिमाण, यहाँ जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पे भौतिक राशि का परिमाण। ये होता क्या है, किसी भी भौतिक राशि के संख्यात्मक मान, यानी उसका जो न्यूमेरिकल वैल्यू है, उसका जो आंकिक मान है और उसका जो मात्रक है, उसके गुणनफल को हम भौतिक राशि का परिमाण कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल लंबाई हमारे पास है 12 मीटर, लंबाई है 12 मीटर, तो इसमें जैसे 12 एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, मीटर यहाँ पे एक मात्रक है, यूनिट है, तो इसका जो कंप्लीट 12 मीटर है इसको हम कहते हैं भौतिक राशि का परिमाण। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं लेता हूं वेलोसिटी, वेग ले लिया मैंने, तो अगर मैं वेलोसिटी लेता हूं वेग, तो वेलोसिटी या जो वेग हम लोग लेते हैं बच्चों, तो वेग को लिखने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, मैं ऐसे लिखता 12 मीटर पर सेकेंड पूर्व की तरफ, पूर्व की तरफ। तो यहां आप एक चीज और देखो कि हमने यहां जो वेलोसिटी यूज करी है, जो हमने वेग यहां पे लिया है, इसको एक्सप्लेन करने के लिए हमको मालूम है यहाँ पे 12 एक न्यूमेरिकल वैल्यू लेनी पड़ेगी, हमको यहाँ पे मीटर पर सेकंड एक यूनिट भी लेना पड़ेगा, और साथ में हमारे पास क्या पूर्व की तरफ एक डायरेक्शन भी है। पर डायरेक्शन ध्यान सुनना, डायरेक्शन यहाँ पर परिमाण में शामिल नहीं होता है। बात पहले पड़ी, परिमाण में सिर्फ और सिर्फ क्या आता है, ये आपका संख्यात्मक मान और यूनिट। तो इन दोनों के प्रोडक्ट को, इनके गुणनफल को हम कहते हैं परिमाण कहते हैं। सबसे पहले आपको इससे गो थ्रू होना पड़ेगा, ये इसकी कोई आवश्यक शर्त नहीं है, पूर्व की तरफ दिशा इसमें शामिल नहीं होती है। तो सिंपल सी बात है, यहां से अपन आगे बढ़ते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पे। देखो इसमें देखा आप, यहां है भौतिक राशि का मात्रक, यूनिट्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज। तो किसी भी राशि को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कोई मानक है उसकी आवश्यकता होती है। जैसे लंबाई को अपन मापते हैं तो लंबाई के लिए पहले मीटर स्केल डेवलप हुई, मीटर को भी और हम और उससे कम दूरी का मापन की आवश्यकता पड़ी तो हमने उसी के अंदर फिर सेंटीमीटर के सेक्शन बनाए, और उससे भी कम लंबाई मापने के लिए फिर हम लोगों ने मिली उस सेंटीमीटर को भी टेन पार्ट्स में डिवाइड किया, सेंटीमीटर को भी हमने टेन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, और उसका छोटा पार्ट है वन मिलीमीटर होता है, हम उससे वन मिलीमीटर को भी मेजर कर सकते हैं। तो जो मिलीमीटर स्केल जो है, या फिर एक बात बोलता हूं, जो मीटर स्केल है और जिसमें मिलीमीटर के सेक्शंस भी हैं, उससे हम एक मिलीमीटर है उसको कम से कम बिल्कुल प्योरिटी के साथ माप सकते हैं। इसलिए उसकी लिस्ट काउंट जो अपन कहते हैं आगे पढ़ेंगे, अल्पतमांक जो होता है उसका न्यूनतम मान जो होता है, कम से कम शुद्ध रूप में मापा जा सकने वाला माप जो है उसको अपन कहते हैं अल्पतमांक, लिस्ट काउंट वो उसकी होती है। उससे भी कम मापनी है तो आपको फिर वर्नियर कैलिपर यूज करना पड़ेगा, उससे भी कम मापनी है तो आपको स्क्रू गेज करना यूज करना पड़ेगा, उससे भी कम और लेंथ मापनी है तो हमारे पास ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, आप पास जो आपका ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप है उससे यूज कर सकते हो, उससे भी कम मापना है आप इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप उसका यूज कर सकते हो। तो हमारे पास बहुत सारी चीजें हैं जिनके द्वारा हम लेंथ को माप सकते हैं। तो यहाँ सिंपल सी बात यह है कि किसी भी भौतिक राशि के मापन के लिए प्रयुक्त जो मानक होता है, जो स्टैंडर्ड होता है, जिसे तुलना करके हम उसको मापते हैं, उसको हम कहते हैं उस राशि का मात्रक कहते हैं। अब सुनो बात यहाँ पर कि जो पुराने समय के अंदर राशियां अलग अलग देशों में अलग अलग प्रकार के सिस्टम से मापी जाती थी, जिसमें से ये एफपीएस सिस्टम है, दूसरा हमारे पास सीजीएस सिस्टम है, और उसके बाद देखिए आप इसमें ये सीजीएस और फिर कौन सा एमकेएस सिस्टम है। आपको मालूम है एफपीएस सिस्टम जो है, एफपीएस, इस एफपीएस में देखो एफपीएस हो चाहे सीजीएस हो चाहे आपका एमकेएस, इन तीनों में तीन राशियों को स्टडी किया जाता था। तीन राशियां कौन सी थी? वो थी सिर्फ और सिर्फ एम, एल और टी। कौन सी थी? M L T, mass, length और टाइम। मास, लेंथ और टाइम। अब मास के और लेंथ के और टी के लिए कौन सी, कौन से सिस्टम में क्या क्या हमने यूनिट यूज करने थे वो अलग अलग थे। जैसे इसको अपन कहते हैं फुट पाउंड सेकंड मेथड। तो फुट ये लंबाई का मात्रक है, पाउंड ये आपका फुट पाउंड ये हो गया आपका मास का, और सेकंड हमारे पास किसका हो जाएगा, टाइम का हो जाएगा। आप एक कॉमन चीज देख सकते हो कि सेकंड और यहां भी सेकंड और ये सेकंड, और आगे जो सिस्टम इंटरनेशनल है, जो आपका अंतरराष्ट्रीय मात्रक पद्धति होती है, उसमें भी हम लोग समय का मात्रक तो सेकंड ही यूज करते हैं। तो समय फिक्स है हमारे लिए, समय का तो कोई यहाँ पे झमेला नहीं है। वहां तो चाहे कोई सी सिस्टम आपका एफ एस हो, चाहे सी जी एस हो, चाहे कौन सा आपका एम के एस, एस आई, सारे प्रकार की मात्रक पद्धतियों में समय है उसको हमेशा सेकंड के रूप में मापा जाता है। तो वहां कोई बड़ा इश्यू नहीं है। बस इश्यू इसमें है कि मास और जो लेंथ है उसको अपन कैसे मापते हैं। तो मास में यहाँ पे देखो, अब ये मेरे पास फुट पाउंड हो जाएगा, इसमें कौन सा सेंटीमीटर लंबाई के लिए है, ग्राम किसके लिए है मालूम आपको, मास के लिए है, सेकंड अपने पास टाइम के लिए, और ऐसे ही हम मीटर और किलोग्राम और सेकंड ये हमारे लिए हो जाएगा एम के सिस्टम है। ये कोई इश्यू नहीं, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। अब यहां एक बात और देखें, जैसे कुछ यहाँ पे स्टैंडर्ड वैल्यू भी है कि एक फुट में कितना मीटर होता है, ये आपको ध्यान करना चाहिए, पॉइंट थ्री जीरो फाइव मीटर, या इसको अपन अगर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप इसको करीब करीब देखो, यहाँ इसको लिखेंगे तो थर्टी, थर्टी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर भी आप इसको कर सकते हो, है ना, ये ध्यान रखना है। और ये अपने पास जो पाउंड है उसकी वैल्यू कितनी, जीरो। अब ये एल बी जो होता है दो तरह से होता है, एल बी आपका एल बी मास भी होता है, एल बी आपका फोर्स भी होता है। एल बी फोर्स भी है, पाउंड के रूप में आपका ये मास का भी यूनिट होता है और आपका फोर्स का यूनिट भी होता है। ओके, तो मास का जो यूनिट अपन लेते हैं उसकी वैल्यू यहाँ पे कितना होती है, वो है zero point four five four KG. Okay, और वन सेंटीमीटर यहाँ आपको मालूम है, जैसे वन मीटर इक्वल टू होता है हंड्रेड सेंटीमीटर, तो उसको कन्वर्ट करते हैं हमारे पास एक सेंटीमीटर कितना दस की पावर माइनस का दो मीटर हो जाएगा, और एक ग्राम हमारे पास कितना है दस की पावर माइनस का तीन केजी। ये सब आपको वेल नोन है, इसमें कोई इश्यू नहीं होता। अच्छा, अब काम की बात एक आपको हम सिखा देते हैं। देखो वो क्या है कि जो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति है, सिस्टम इंटरनेशनल जो है, इसमें क्योंकि पुराने टाइम में क्या था कि किसी देश में इसको फॉलो किया जा रहा था, किस देश में इसको फॉलो कर रहे थे, किस देश में इसको फॉलो कर रहे थे। अब ग्लोबल दुनिया के अंदर सब जो आपका सिस्टम है वो एक कॉमन होना जरूरी था, तो उसको कॉमन करने के लिए सिस्टम इंटरनेशनल एक्सेप्ट किया गया। और इसके अंदर हम लोग क्या यूज करते हैं, क्या क्या इसमें होता है, अपन देखते हैं। पहले आगे वाले स्लाइड में इसमें कुछ होगा नहीं तो हम उसको एक्सप्लेन करेंगे। देखो तो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति है, उसके बारे में यहाँ अपने पास चीजें हैं। तो देखें आप इसमें, जैसे इससे पहले वाला देखो आप, यहाँ हमने यूज किया है अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति में कुछ मूल मात्रक हैं, कुछ मूल राशियां होती हैं, और उसके बाद देखो इसमें होती हैं दो पूरक राशियां होती हैं, और उसके बाद आप देखें ये सारी होती हैं इसमें व्युत्पन्न राशियां। ठीक है, तो तीन चीजों से अपन यहाँ गो थ्रू होंगे। मैं वापस इसमें बैक कर रहा हूं। ये हमारे पास है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स, अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति। देखो इसमें क्या होता है कि जो एसआई सिस्टम जो हमारे पास है, इस एसआई सिस्टम में आप ये देखें मूल रूप में एक तो है आपकी मूल राशियां, मूल भौतिक राशियां, और दूसरी इसमें है बेटे जी पूरक राशियां, पूरक राशियां, और तीसरा हम लोग इसमें यूज करते हैं व्युत्पन्न राशियां। तीन है, फंडामेंटल, सप्लीमेंट्री और डेराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज। तो जो मूल राशियां हैं वो हैं सात। ये कंप्लीटली एक दूसरे से स्वतंत्र होती हैं, बिल्कुल इंडिपेंडेंट होती हैं, सेपरेट हैं। और ये वो राशियां हैं जिनकी सहायता से हम पूरे यूनिवर्स में जितने प्रकार के लॉज हैं, जितने प्रकार की राशियां अदर हैं, उनको इससे माप सकते हैं, उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये एक तरह से हमारे पास है मूल राशियां। जो मूल राशियां हैं, अब ये है क्या? अब देखो बात एक सिंपल सी पकड़ना यहां से, एसआई सिस्टम है क्या? This is extended form of MKS system. This is extended form of MK system. ये एमकेएस का बड़ा रूप है। जब एमकेएस का बड़ा रूप है तो एमकेएस को हूबहू इसमें काम में लिया गया है, जस्ट उसको यहाँ पे अडॉप्ट किया गया और कुछ इसमें वेरिफिकेशन किए गए, उसको तो मूल रूप में लिया गया है। जैसे मान लो यहाँ पे मैं कहता हूं, जब ये एमकेएस का बड़ा रूप है तो मैं इसको कह रहा हूं एमकेएस का एक्सटेंडेड फॉर्म, बड़ा रूप, परिवर्तित रूप, परिवर्तित रूप, इसको विस्तार रूप में लिया गया है। अब एमकेएस के अंदर होता क्या है, मैंने कह रहा हूं इसमें सात मूल राशियां हैं। सबसे पहले हमको यहां से टारगेट करना है, ये हम सबको याद रखनी है। तो एमकेएस ए पहले से था और ये एडवांस्ड फॉर्म है तो इसको मैं ए लिख रहा हूं। देखो मैं कहता ना एमकेएस सिस्टम का एडवांस रूप है, तो एमकेएस अपन जानते ही हैं, और मैंने ए इसमें साथ में और ऐड कर दिया है। अब एक्चुअली होता है क्या, देखो एम से दो है, के से तीन है, एस से वन और ए से वन, टोटल मिलाकर के हमारे पास देखो ये हम इसमें देखें तो देखो ये हमारे पास दो और तीन और एक, तीन और दो और तीन पांच और एक छह और सात, टोटल हमारे पास कितनी सेवन फिजिकल क्वांटिटीज हो जाएंगी। और यही हमारे पास सात मूल राशियां हैं। इन राशियों को याद कैसे रखना है, तो याद रखने का पूरा टेबल हमने बना रखा है, पर जिस रूप में मैं आप बता रहा हूं उसको देखें आप इसमें कि एम से स्टार्ट होने वाली दो राशियां हैं, एम से दो स्टार्ट होनी है, कौन कौन से देखो, एक तो है मीटर, मैं उसको उल्टे रूप बता रहा हूं, मीटर मोल। उसके बाद तीन राशियां के से है, एक है किलोग्राम, हिंदी में किलोग्राम बोलते हैं, किलोग्राम केल्विन है, और तीसरा हमारे पास हो गया कैंडेला। अब बोलने में तो उसका के से बोला जाएगा ना, तो किलोग्राम, केल्विन और कैंडेला। और एस से स्टार्ट होने वाला है ओनली एक सेकंड, और आपको मालूम है ए से स्टार्ट होने वाला है एम्पियर। तो इस तरह से हमारे पास मीटर मोल एम से स्टार्ट होने वाली क्वांटिटीज हैं, और तीन केजी है, केल्विन है, कैंडेला है, वो तीन आपकी के से स्टार्ट होने वाली है, और एक हमारे पास सेकंड है वो टाइम है, और ये हमारे पास है एम्पियर। कुल मिलाकर के हमारे पास सात राशियां थी। फिर ध्यान देना, मैं पहले इसको यूनिट के माध्यम से आपको बता रहा हूं, याद करवा रहा हूं। अब ये किसकी यूनिट होती हैं, ये सब मात्रक हैं, ये किस राशियों के हैं उनको लेना हो तो मीटर किसका होता है, लंबाई का। इसलिए अब तो मीटर क्या है, ये फंडामेंटल यूनिट है, और लंबाई क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी है। मीटर मूल राशि है, आधारभूत राशि है, बेस क्वांटिटी है, सॉरी बेस इसका यूनिट है, और लंबाई क्या है, वो है प्यारे बच्चों आधारभूत राशि, मूल राशि है। इसी प्रकार से मोल है, ये सब भी क्या है, ये सब के सब मूल मात्रक हैं, और जिनके मात्रक हैं वो मूल राशियां हैं। तो आप आराम से कह सकते हो केजी द्रव्यमान का है, केल्विन तापक्रम का है, कैंडेला ये ल्यूमिनस इंटेंस जिसको बोलते हैं ज्योति तीव्रता, उसका मात्रक है, सेकंड किसका, टाइम का है, और एम्पियर किसका बच्चों, एम्पियर है इलेक्ट्रिक करंट का। यहां एक थोड़ी सी बात समझना कि जो एम्पियर जो करंट का मात्रक है, और उससे पहले अपन बात करते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज, तो इलेक्ट्रिक चार्ज और जो करंट है इसमें से किसको हमको मूल राशि के रूप में लेना चाहिए था, वो पहले एक सोच का विषय था कि हम किसको माने। बेसिक स्टार्ट, आप कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट है क्या, आवेश प्रवाह की दर है, Flow of charge, rate of flow of charge है, तो आवेश के फ्लो होने से करंट उत्पन्न होती है। तो अब आप देखो कि धारा को एक्सप्लेन करने के लिए हमको आवेश की आवश्यकता होती है, तो मूल राशि वो होनी चाहिए थी, पर हम उस हम उसको मूल राशि नहीं एक्सेप्ट करते हैं। हम किसको यूज करते हैं, हम इलेक्ट्रिक करंट को मूल राशि करते हैं। पर उसके पीछे वजह यह है कि आवेश और जो धारा है उसमें से आसानी से किसी उपकरण से कौन या किस राशि को माप सकते हैं हम लोग, वो इलेक्ट्रिक करंट है। हम इलेक्ट्रिक करंट को उपकरण की सहायता से एमीटर से माप सकते हैं, आवेश को इजिली नहीं मापा जा सकता। इसलिए हमने इलेक्ट्रिक करंट को, विद्युत धारा को as a fundamental quantity accept किया है। ओके, तो यहां से पूरी बात आप याद कर सकते हो। अब टेबल में देखें आप, इसमें द्रव्यमान किलोग्राम, लंबाई का मीटर, समय एक सेकंड है, तापक्रम है, सब इसी ऑर्डर में आप याद करो बेटर है, कोई दिक्कत नहीं है। और इनके संकेत है, केजी है, ये आपका मीटर है, सेकंड है, ये कैल्विन कैपिटल के है, ए एम्पियर है, सी डी कैंडेला का है, और ये आपका मोल, ठीक है। उसके बाद देखें आगे, जो दो पूरक पूरक मात्रक हैं, जो पूरक राशि इनके पूरक मात्रक हैं, तो कौन कौन से देखो इसमें राशि हैं उनको अपन देखें पहले। हाँ तो देखिए इसमें हम लोगों ने यूज करना है, एक तो है पूरक मात्रक, तो दो राशियां हैं यहाँ पे पूरक राशियां, जिसमें एक तो आपका समतल कोण होता है, एक कौन सा है ठोस कोण, समतल कोण और एक है ठोस कोण। तो जैसे अपन इन दोनों को थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं। जो फर्स्ट हमारे पास है समतल कोण और दूसरा है प्यारे बच्चों इसमें सॉलिड एंगल या ठोस कोण अपन कह रहे हैं इसको। तो पहला हो गया आपका समतल कोण, प्लेन एंगल। ये एक्चुअली होता है क्या है, ये है चाप द्वारा बनाया कोण। मान लो कोई चाप है और ये कोई सेंटर है और ये मान लीजिए रेडियस है, इसको मैं आर, इसको आर कह रहा हूं, ये हमारे पास आर्क लेंथ है, लंबाई इसकी एल है। इसी प्रकार से जो ठोस कोण जो होता है वो होता है क्षेत्रफल द्वारा बनाया गया कोण। जैसे मान लो हमारे पास, मैं एक ये एक लेता हूं स्फीयर, मान लो एक हमारे पास ठोस गोला है, ठीक है, ठोस गोले से इसको अपन एक्सप्लेन कर रहे हैं। और इसको वैसे ट्वेल्थ के जो बच्चे होते हैं वो सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जो गाउस लॉ अपन पढ़ते हैं, गाउस लॉ में इसकी रिक्वायरमेंट रहती है, वहां आप लोग इसको पढ़ते हो थोड़ा। तो मान लीजिए ये मेरे पास एक पॉइंट है, ये कोई एक सरफेस है, ये कोई सरफेस है यहाँ पर, कहां पर है टॉप सरफेस, किसकी, स्फीयर की सरफेस। इस स्फीयर की सरफेस के हर पॉइंट को यदि मैं यहाँ इस तरह से तो मिला दूं, यहाँ से यदि इसकी हर सरफेस के हर पॉइंट को मैं यहाँ से मिलाता हूं तो मिलाने पर एक कोन के रूप में, देखो एक शंकु के रूप में, जैसे पूरी सर, ये सरफेस थी इस तरह से, ये सरफेस यूं है, इसके सारे पॉइंट को अपन यहाँ इस तरह सेंटर मिला रहे हैं, तो एक तरह से सरफेस द्वारा बना कोण बन गया। जैसे पूरी सरफेस थी ना, उस सरफेस के हर पॉइंट को अपन यहाँ इस तरह से एक साथ मिलाएंगे तो ये सरफेस ने एंगल बनाया है, एक सरफेस ने एंगल बनाया। उस एंगल को जब हम लोग यहाँ इस सरफेस ने टोटल यहाँ पे कितना एंगल बनाया है इसको अपन यहाँ माप रहे हैं, ये एक तरह से अगर स्मॉल एंगल है, मान लो बहुत छोटा सेगमेंट है, इसका एरिया मान लो कितना डी ए है और ये इसकी रेडियस are है, ये इसकी आर रेडियस है, तो ऐसी स्थिति में जो यहाँ जो एंगल बनता है इसको अपन कहते हैं डी ओम। ठोस एंगल को अपन इस तरह से सिंबल से मापते हैं। और वो एक्चुअली है क्या, वो है इसका एरिया अपॉन जो इसका सरफेस एरिया है यानी डी ए अपॉन जो इसकी रेडियस है इसका स्क्वायर, यानी इस रेडियस को अगर आधार मान करके एक बनाए, वर्ग बना लें आर और आर, तो कितना यहाँ पर एरिया बनेगा उसको अपन यहाँ लेते हैं, एरिया कितना मेरे पास हो गया आर स्क्वायर. तो इसका जो रेशियो होता है D A upon R square, उसी को हम लोग कहते हैं सॉलिड एंगल, ठोस कोण। अब ये चाप कोण जिसको समतल कोण कहते हैं, बेसिक अपन पढ़ते हैं वही है। और इसका मात्रक जो होता है, यहाँ जो थीटा एंगल मैं लेता हूँ, मान लो थीटा हमारे पास कितना होता है, एल अपॉन आर होता है बेटे जी, और यहाँ चाप बटा त्रिज्या है।
ये मीटर में, मीटर में कोण आप जानते हैं मात्रक रहित होता है, इसकी कोई मात्रक भी गलत बोल गया, देखो कोण है उसका मात्रक तो होता है परंतु इसकी डायमेंशंस नहीं होती है। चलो यहाँ पर अपन कुछ बातें और करेंगे जो हमारे बाद में काम आने वाली हैं, उनको भी मैं इसके साथ यहाँ पर अटैच करूंगा। ओके, अब सुनो, इसमें देखो कि ये मेरे पास एक फॉर्मूला बन गया। अब जैसे जो सरफेस अपन ली थी उस सरफेस को मैं मान लो कंप्लीट कर दूं एक ठोस गोले के रूप में, तो पूरा ठोस गोला अपने सेंटर पर कितना ठोस कोण बनाएगा यदि वो मापना हो तो उस केस में ये पूरा हमारे पास सरफेस एरिया बन जाएगा। और पूरे सरफेस एरिया को अपन लिखें यहां तो कितना four pi r square, four par four pi r square upon r square, r square r square से कैंसिल हो गया तो कितना फोर पाई हो गया ना। इसका मतलब ठोस कोण यहां बनता है उसका मान आ गया फोर पाई। जहां तक बात करते हैं मात्रक की, तो आपको मालूम है इसका मात्रक जो है वो है रेडियन, इसका मात्रक है स्टेरेडियन। तो यहाँ जो टोटल एंगल बनेगा पूरे स्फीयर के द्वारा वो है four pi steradian, four pi steradian. और यहाँ जो कोण बनता है उसका मात्रक आपको मालूम होता है रेडियन। और इसको भी अगर मान लो कंप्लीट सर्कल ले लूं, यदि कंप्लीट सर्कल अपन ले लें यहाँ पर, तो कंप्लीट सर्कल लेने पे जो चाप है वो कितना बन गया टू पाई आर. यदि इसको अपन लिखें यहाँ पे टू पाई ये आर अपॉन कितना आर, आर से आर कैंसिल, टू पाई हो गया। तो पूरा सर्कल अपने सेंटर पे कितना कोण बनाएगा टू पाई, जिसको अपन कहते हैं तीन सौ साठ डिग्री, थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। ये हमको ध्यान होना चाहिए। यदि मैं यहाँ कहता हूं कि इसका हाफ स्फीयर है, ये हाफ स्फीयर है वो सेंटर पे कितना ठोस कोण बनाता है, तो अपन यहाँ लेंगे कितना two pi r square upon कितना आर स्क्वायर, तो टू पाई स्टेरेडियन। तो ध्यान कर लें पूरा सर्कल अपने सेंटर पे जो चाप द्वारा अंतरित कोण है वो कितना होता है टू पाई रेडियन होता है, और पूरा ठोस गोला अपने सेंटर पे कितना कोण बनाता है वो है फोर पाई स्टेरेडियन। कोई इश्यू नहीं है, इतना ही हमने काम में लेना है। हाँ, पर जो आपका समतल कोण है उसमें आप एक बात देखिएगा, मैं इसको यहां मिटा रहा हूं और फिर अपन आगे दो पढ़ते हैं। इसमें ध्यान दें एक चीज पर कि अभी मैंने कहा था कि 360 डिग्री is equal to होता है 2 पाई रेडियन होता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसी स्थिति में जैसे हमको निकालना हो वन डिग्री, वन डिग्री हमारे पास कितना होगा two pi by 360 degree, 360 radian. मैं इसको चाहूं तो मान लो टू से कर दूं इसको डिवाइड, तो पाई अपॉन हो गया 180 डिग्री रेडियन, ये हमको मालूम है। अच्छा, इससे पहले एक बात और, ये तो इसके तो ऐसा यूनिट है हमारे पास, पर हमको तो और भी काम में लेनी होती है। हमारे तो काम, हमको तो NEET से मुकाबला करना है, और NEET से मुकाबले करने के लिए हम लोगों को यहाँ जो समतल कोण है, इस समतल कोण की जो मात्रक है मेरे प्यारे बच्चों, उन सबको मैं यहाँ साथ में ले रहा हूं। देखो एसआई सिस्टम जो है, एसआई सिस्टम में जो हमारे पास इसका जो मात्रक होता है वो है मेरे प्यारे बच्चों रेडियन। अदर जो अपन बात करते हैं जिसमें आपका डिग्री भी है, डिग्री है, मिनट है और सेकंड भी है। मिनट को हम सिंबल देते हैं ओनली वन डैश से और इसको अपन डबल डैश से सिंबल भी देते हैं। इनका आपस में क्या रिलेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको मालूम है जैसे यहाँ रेडियन और डिग्री, रेडियन और डिग्री का आपस का रिलेशन तो अभी हम लोग यहाँ बता रहे थे कि यहाँ मेरे पास देखो ये वन डिग्री is equal to आ गया, ये देखिए पाई अपॉन 180 डिग्री, जिसको अपन यहाँ लिखते हैं किसमें, रेडियन में। अब इसको अपन सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने पे हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेट देखो पॉइंट जीरो टू, अप्रोक्सीमेट से पॉइंट जीरो वन सेवन आता है, पॉइंट जीरो वन सेवन आता है अप्रोक्सली। और मैं इसको जब राउंड ऑफ कर लेता हूं तो मेरे पास वैल्यू है पॉइंट जीरो टू, पॉइंट जीरो टू। अब ध्यान देना, यहां जो मिनट का मैं यूज कर रहा हूं तो आपको मालूम है कि वन जो डिग्री इक्वल टू होता है सिक्सटी मिनट, और इससे हम जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वन मिनट क्या आएगा, देखो वन डिग्री सिक्सटी मिनट है, तो ऐसी स्थिति में वन, वन मिनट कितना होगा, वन अपॉन सिक्सटी, वो क्या वन अपॉन सिक्सटी डिग्री कर दो उसको इंटू वन डिग्री, तो वन मिनट is equal to, देखो मैंने इसको ओनली कन्वर्ट किया है, मेरे पास है वन मिनट इक्वल टू कितना वन अपॉन सिक्सटी डिग्री है। अब इस डिग्री को मैं लिख रहा हूं वन डिग्री, कोई इश्यू नहीं है, पर वन डिग्री है कितना पाई अपॉन वन एटी, तो इसी को अपन लिखें आगे तो देखो one upon one upon sixty into pi by one eighty, ये है रेडियन, ये है रेडियन। मोस्टली क्वेश्चंस में आपको मालूम है कि अगर किसी क्वेश्चन में सिंगल थीटा हमको यूज करना है, मान लो किसी के साथ भी थीटा मल्टीप्लाई हो रहा है, और थीटा किस रूप में, मान लो मैं कहता हूं y is equal to मेरे पास a theta है और यहां थीटा वेरी स्मॉल है, जिसमें कहता हूं y is equal to, मैं कहता हूं y is equal to मैंने लिया a sin theta, और हमने एक कंडीशन यूज कर ली sin theta में थीटा बहुत कम है, तो थीटा के बहुत कम होने पे इसको अप्रोक्सीमेट क्या लिखते हैं हम लोग, a into theta लिखते हैं। और जब भी थीटा अकेला होता है तो हमेशा हम लोगों को थीटा जो होता है ना उसको रेडियन में ही मल्टीप्लाई करना होता है। अब क्वेश्चन में मान लो लिखा आ गया कि एंगल हमारे पास है दो मिनट, तो दो मिनट को अपन कैसे लिख पाएंगे, इसको तो बदलना पड़ेगा रेडियन के अंदर। तो इसके लिए आपको एक छोटी सी बात बता रहा हूं, उसके लिए आप चीज रट लीजिएगा कि एक डिग्री में कितना है पॉइंट जीरो टू रेडियन, और जब हम याद करते हैं वन वन मिनट में कितना रेडियन है, तो देखो यहां है पॉइंट जीरो टू, जस्ट उसमें एक बात ध्यान देना, वो है पॉइंट थ्री जीरो थ्री, तो पॉइंट जीरो टू, यहां पॉइंट जीरो टू है और उसमें कितना है थ्री जीरो थ्री, थ्री जीरो, थोड़ा सा हल्का सा माइंड में इसको सेट कर लें, आप इसको सॉल्व करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, ये पूरा ऐसे कैसे आ जाएगा पॉइंट जीरो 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 और थ्री, तीन जीरो है, उसके बाद कितना तीन आना है। तो ये बहुत ही सिस्टमेटिक इसका आंसर है जिसको आप याद कर लें, आपके फायदे में हो जाएगा। तो दो रिजल्ट कि एक डिग्री में, यानी इसको सारा मैं साफ कर देता हूं और अपने काम की जो बात है वो क्या है उसको आप नोट कर लेंगे। वो है one degree is equal to point zero two radian, ये याद कर लो अच्छे से। और one minute is equal to, यदि पूरा लिखना हो तो वन अपॉन सिक्सटी इंटू कितना पाई बाई वन एटी, ये रेडियन है, इज इक्वल टू हम लिखें point three times zero into three, और ये किसमें है रेडियन में। तो तुरंत जहां पर भी लिखा है टू मिनट दस मिनट ऐसा कुछ भी लिखा है आप इसका इस्तेमाल करेंगे। फिर देखो यदि मान लो अपन बात करते हैं एक सेकंड, तो आपको मालूम है एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, और ये सिंगल किसका, ये सिंबल किसका है, सेकंड का है। तो वन सेकंड के लिए अपन क्या लिख देंगे, one upon sixty minute, one upon sixty minute. और इसको फिर मैं लिखूं वन मिनट के रूप में तो कितना वन अपॉन सिक्सटी, और बदलना इसको रेडियन में है तो वापस कितना पाई अपॉन वन एटी, ये अपन यूज करेंगे। और इन सबको देखो, अब हमको मैं कह रहा हूं ये हमको याद रहना चाहिए। तो ये point three times zero into three upon मेरे पास है कितना सिक्सटी। इस रूप में जब क्वेश्चंस आएंगे तो उसको अपन मल्टीप्लाई वगैरह करके आसानी से अपने क्वेश्चन है उसमें थीटा अकेले होने पर कैलकुलेशन कर पाएंगे। तो ये करना पड़ेगा, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। ओके, तो बढ़िया के भाई, ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट पेज चलते हैं। तो इसमें तो कोई खास है नहीं, भौतिक राशि की विभाएं हम लोग लिखते हैं, डायमेंशंस ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज, ये सब आप लोग पढ़ते हैं। तो उसमें जो भी अपने आपको भी अपन बात कर रहे थे, राशियां मैंने तीन प्रकार से क्लासीफाई करी थी, मूल राशि, पूरक राशियां, और फिर हम बात करते हैं व्युत्पन्न राशियां। तो व्युत्पन्न राशियां वो होती हैं जो मूल राशियों पर डिपेंड करती है, जो मूल राशियों पर डिपेंड करती है या जो आपकी पूरक राशियों पर डिपेंड करती है। तो मूल राशियों और पूरक राशियों पर निर्भर जो राशियां हैं जिसमें इनकी बार बार रिपीटेशन होते हैं, उन सबको हम लोग कहते हैं व्युत्पन्न राशियां कहते हैं। अब व्युत्पन्न राशि को जब भी हम सिंप्लीफाई करते हैं तो उसमें फिर क्या करते हैं, हम जो मूल राशियां हैं उनको काम में लेते हैं। कोई मूल राशि उसमें कितनी बार है, जितनी बार है उतनी उसकी पावर लग जाती है। और जैसे मान लो हमारे पास ये मैल जो मेरे पास द्रव्यमान है वो दो बार है, मास इंटू मास दो बार है, तो एम की पावर अपन दो कर देंगे। लंबाई मान लो हमारे पास तीन बार है तो हम उसकी पावर तीन कर देंगे। तो जब अपन घातें यहाँ पे लगाते हैं, जैसे यहाँ की बात सुनना समझना, एक बार अपन इस पे आगे बढ़ते हैं उसके बाद अपन बताते हैं इसको। देखो हमारे पास जो सात मूल राशियां थी, कौन कौन सी? दो थी एम से, मीटर और मोल। मैं यहां चलता हूं, मीटर लंबाई का और मोल पदार्थ की मात्रा का। तो मीटर का जो सिंबल अपन लेंगे डायमेंशन लिखते समय वो अपन एल यूज करेंगे, और मोल का हम सिंबल यूज करेंगे कौन सा, M O L, small letters में आएगा, ध्यान देना स्मॉल लेटर्स में ही आएगा, ये कैपिटल एल ही आएगा। उसके बाद अपन बात करते हैं के से, के से तीन था, किलोग्राम, केल्विन और कैंडेला। किलोग्राम के लिए हम मास वाला कैपिटल एम यूज करेंगे, केल्विन के लिए अपन कैपिटल के यूज करेंगे। कई बुक्स में थीटा भी, कैपिटल थीटा भी लिखा हो सकता है, वो भी आप काम में ले सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। और कैंडेला इसका small C D, small C D अपन यूज करेंगे, कोई इश्यू नहीं है भाई। और उसके बाद हम थे बात कर रहे थे सेकंड पे, और फिर, फिर हमारे पास था कौन सा, एम्पियर। सेकंड को कैपिटल टी से अपन रिप्रेजेंट करेंगे और एम्पियर को कैपिटल ए से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये हमारे पास मोटे तौर पे इसके सिंबल हो जाएंगे, ठीक है। बढ़े आगे, तो यहाँ कोई इश्यू नहीं है, आगे बढ़ते हैं। देखो अब हमको यहाँ पे कुछ राशियों के वी में सूत्र है वो लिखने हैं। जैसे एक बात सुनना कि मान लो कोई मेरे पास एक फिजिकल क्वांटिटी है, कोई मेरे पास एक भौतिक राशि है, तो मैं उसको ले रहा हूं, ये है भौतिक राशि P। जैसे एक मिनट, मान लो अपने पास कोई भौतिक राशि है P, P है फिजिकल क्वांटिटी, ठीक है भाई। जब इसका अपन लिखेंगे विमीय सूत्र, तो इसके विमीय सूत्र को लिखते समय मूल राशि कितनी बार आती है उसको उसकी पावर के रूप में अपन व्यक्त करेंगे, ठीक है भाई। जैसे मान लो मैं इसका लिखता हूं विमीय समीकरण, आपको मालूम है एक समीकरण के दो पक्ष होते हैं, लेफ्ट और राइट साइड। तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा, P बड़े ब्रैकेट में इसको अपन इनक्लोज करने वाले हैं, इज इक्वल टू, मान लो इसकी जो डायमेंशन अपन लिखेंगे अभी, m की पावर a है, l की पावर मान लो b है और t की पावर मान लो कितना c है। तो यहाँ जो मैंने पूरा लिखा है ये ये फिजिकल क्वांटिटी है, इसके साथ आगे कुछ मैंने लिखा हुआ है, एक पूरा पार्ट बन गया जिसका एक पार्ट लेफ्ट हैंड साइड है, एक इसका राइट हैंड साइड है। ये कंप्लीट जो व्यू हमने यहाँ जो बनाया है इसको हम कहते हैं विमीय समीकरण, यह है डायमेंशनल इक्वेशन। और इसका जो ये वाला पार्ट है इसको हम कहते हैं विमीय सूत्र, ये है फिजिकल क्वांटिटी P का फॉर्मूला है, ये विमीय सूत्र है। देखो पूरा जो है ना पूरा, इसको हम कहते हैं विमीय समीकरण। और जो यहाँ पे m की पावर a, l की पावर b, t की पावर c, जो पूरा हमने यहाँ इसका जो दायां भाग है इसको हम कहते हैं विमीय सूत्र, डायमेंशनल फॉर्मूला। और यहाँ m की पावर जो है, l की पावर है, t की पावर है, ये है इसकी विमाएं, ये डायमेंशंस कहलाती हैं। अब बुक्स में कहीं कुछ भी दाएं बाएं है वो लिखा होता है, पर कंप्लीट व्यू में आपको जानकारी लेनी है तो आपको ध्यान देना है, विमीय समीकरण आपकी अलग होती है, विमीय सूत्र आपका अलग होता है और विमाएं आपकी अलग होती हैं। अब क्वेश्चन आता है ऐसे कि फोर्स है उसका आपको लिखना है, विमीय सूत्र लिखना है, विमीय समीकरण लिखना है और आपको विमाएं लिखनी है, तो विमाएं लंबाई की कितनी होगी, समय की विमा कितनी होगी, तो उसको अपन अलग अलग डिफाइन कर सकते हैं उसमें। बिल्कुल देखिए आप, तो जैसे बात करते हैं अपन यहाँ वेग की बात करते हैं, वेग सबसे इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैंने पहले कहा था कि जो मूल राशि हमारे पास थी इसकी पहले वाली, उन सब के तो जैसे मान लो लंबाई है उसको तो एल वन देंगे। अब लंबाई और भी तो होती है ना, लंबाई तो अपन जैसे मान लो ऊंचाई है, गहराई है, त्रिज्या है, व्यास है, परिमाप है, तरंग दैर्ध्य है, वो सभी लंबाई काइंड ऑफ लेंथ ही है। जितने प्रकार की लंबाई है उन सारे प्रकार के लंबाइयों के मात्रक है मीटर है, और उसको जब हम लोग यूज करते हैं मूल राशि के रूप में तो उसका जो विमीय सूत्र होता है वो एल की पावर वन होगा। द्रव्यमान है वो किलोग्राम में है, ग्राम में है, कैसा भी है, किसी रूप में भी है, पाउंड के रूप में है, किसी रूप में भी है, उसको भी हम लोग जो व्यक्त करते हैं, और किसी वस्तु का कैसा भी हो कोई इश्यू नहीं होता। तो द्रव्यमान को हमेशा अपन कैपिटल एम से यूज करेंगे, द्रव्यमान एक बार है फॉर्मूले में तो एम की पावर वन आ जाएगी। ओके, अब बात करते हैं तो वेग की बात करता हूं। तो जो वेग हमारे पास है, वेग का फॉर्मूला क्या होता है? देखो वेग को हम कहते हैं विस्थापन बटा समय होता है। तो देखिए इसमें तो विस्थापन क्या है, काइंड ऑफ लेंथ है, काइंड ऑफ लेंथ है तो क्या लिखें इसको, एल की पावर वन अपॉन इसको लिखें समय कितना आपका टी की पावर वन, तो क्या लिखा जाएगा एल की पावर वन टी की पावर माइनस का वन, इसको अपन बड़े ब्रैकेट में करते हैं इनक्लोज। तो ऐसी स्थिति में देखो यदि मैं इसको ऐसे लिखता हूं, देखो यहां पर अब एक को बता रहा हूं पूरा, ये जो वेलोसिटी v है हमारे पास, देखिए v, इसको बड़े ब्रैकेट में हम कर दें इनक्लोज और लिखें इसको देखो m की पावर जीरो, l की पावर वन, t की पावर माइनस का वन। तो ये जो पूरा व्यू जो हमने बनाया है ये आपका है v में समीकरण, और ओनली इसका ये वाला भाग m की पावर जीरो, l की पावर वन, t की पावर माइनस वन, इसको हम कहते हैं v में सूत्र। और जो m की पावर जीरो है, l की पावर वन है, जो जीरो वन माइनस वन है, जीरो वन माइनस वन है, ये इसकी डायमेंशन है, ये इसकी विमाएं कहलाती हैं, ये इसकी डायमेंशन से कहलाती हैं। तो इस तरह से अपन इसको समझेंगे। अब इसी प्रकार देखो, ये हमको याद कर लेना चाहिए वैसे कि वेग है, अब वेग सारे प्रकार के हैं, औसत वेग है, हल्का सा कुछ थोड़ा सा इसमें एक अलग कहानी आती है, थोड़ा सा अलग आता है, बाकी सब इसमें कोई इश्यू नहीं है। वेग और वेग के सारे प्रकार, सारे प्रकार से मतलब तात्कालिक वेग अपन पढ़ते हैं, औसत वेग अपन पढ़ते हैं, तापीय चाल पढ़ते हैं, उष्मीय चाल पढ़ते हैं, अपवन वेग पढ़ते हैं, जहां पर भी इस तरह से अपन पढ़ते हैं सबका तो ये खेल होता है। तो जहां वेग है उनके सारे प्रकार हैं, चाल है उनके सारे प्रकार हैं, बस थोड़ा सा ध्यान देना है। क्या एक हम पढ़ते हैं प्रवणता, वेग प्रवणता, एक होता है क्षत्रिय वेग, कोणीय वेग। तो थोड़ा सा अपने को यहाँ पे जो चीजें जहां पे कंफ्यूजन है वो आपको ठीक समझना पड़ेगा। तो वेग के सारे प्रकार, बस कुछ चीजें जहां पर आपको फोकस करना है, आपका कोणीय वेग है वो अलग चीज होती है, और आप जब पढ़ते हैं वेग प्रवणता पढ़ते हैं वो थोड़ी सी अलग चीज होती है, और एक होता है क्षत्रिय वेग, वो आपका अलग चीज होता है। तो यहाँ थोड़ा सा मैं उसको थोड़ा यहाँ बता दूं ताकि आगे हम कंफ्यूज ना हो। जैसे एक होता है वेग प्रवणता, वेग प्रवणता ये है दूरी के साथ वेग में परिवर्तन की दर, दूरी के साथ वेग में परिवर्तन की दर है। तो एक्चुअली ये है क्या, delta V upon delta X, delta V वेग का परिवर्तन है और डेल्टा एक्स क्या दूरी है। तो इस स्थिति में दो, ये दूरी तो हम लोग जानते हैं वो तो है एल की पावर वन है, और डेल्टा we, अब तो वेग है, वेग का परिवर्तन है, वेग है, वेग का परिवर्तन है, वेग का परिमाण है, कुछ भी है, वेग के परिमाण में भी तो उसका मात्रक और सब आते हैं ना। तो यहाँ देखो ये डेल्टा we जो है इसका मात्रक, इसका वी में सूत्र हमारे पास कितना L one T minus one है, और एल से एल कैंसिल हो गया तो टी माइनस वन बन गया, इसको वन अपॉन टी कर सकते हो। ये एक तरह से आवर्ती हम लोग पढ़ते हैं ना, आवर्ती जो आवर्तकाल का व्युत्क्रम होता है। तो आप देखिए वेग प्रवणता की जो विमा होती है वो एक्चुअली आवर्ती जैसी है, तो ये आवर्ती के तुल्य हो गया एक तरह से विमा के रूप में। मात्रक तो मात्रक भी इसमें कैसा आता है, इसका तो मात्रक देख लो आप, मात्रक से क्या आएगा वन अपॉन सेकंड आ गया। बात समझ आ रही है ना? तो वेग प्रवणता और आवर्ती दोनों के विमीय सूत्र कैसे हैं, बराबर हैं, और कितना टी की पावर माइनस वन आ जाएंगे। तो इस तरह से आप इसको यहां समझ सकते हो। तो ये हो गया बात। अब एक बात और देखो इसमें कि हम लोग पढ़ते हैं जैसे क्षत्रिय वेग, क्षत्रिय वेग ये हम लोग पढ़ते हैं ग्रेविटेशन के अंदर, केपलर्स लॉ के अंदर, D A by D T, D A by D T, D A by D T, area में परिवर्तन की दर है। तो एरिया का मात्रक होता है क्या है, एरिया जिसमें लंबाई दो बार आती है, एल की पावर दो अपॉन टी, एल की पावर दो यानी एल की पावर दो टी की पावर माइनस वन हो जाएगा, तो वो अलग कहानी आ जाएगी। यदि अपन बात करते हैं कोणीय वेग ओमेगा, वो होता है theta upon T, theta upon T. अब थीटा भी अपन पढ़ गए हैं पीछे, थीटा हमारे पास क्या था, चाप, एल बटा रेडियस आर, एल का मात्रक मीटर, ये मीटर आपस में कैंसिल हो गए और ओनली क्या बचा टी। तो इसका जो अपन लिखेंगे विमीय सूत्र, तो ओनली कितना टी की पावर माइनस वन आ गया, टी की पावर माइनस वन आ गया। तो देखो वेग प्रवणता, वेग प्रवणता, आवर्ती और कोणीय वेग, इन सब के मात्रक कैसे हैं, समान है। और डायमेंशंस किस किस की समान होती हैं, वो दो NEET का एक फेवरेट पोर्शन होता है जिसको अपन कहते हैं क्वेश्चन साइड में कहता हूं उसको, वहां से क्वेश्चन NEET आपस में आपस में डिस्कस करके लेना उसको, तो वहां क्वेश्चन आपको लेना ही होता है, तो वो एक बहुत बड़ा इश्यू हो जाता है। तो वेग में यहां से मैं बात कर रहा था आपको, वेग इसके सारे प्रकार, ठीक है, औसत वेग है, तात्कालिक वेग है, और भी कई प्रकार के चाल हैं, उनके प्रकार हैं। परंतु थोड़ा ध्यान देना है कि सारे वेगों में कुछ, जैसे वेग प्रवणता में वेग आ रहा है, पर इसमें वेग जैसी भावना नहीं है, अलग राशि है ये, और इसका मात्रक वगैरह आपका क्या हो जाएगा, टी की पावर माइनस का वन। क्षेत्र वेग अलग चीज हो गई, कोणीय वेग आपका अलग हो गया। तो केवल वेग लगने से नहीं है, बस ये तीन दिन ध्यान रखने, तीन ध्यान रखने, बाकी सब तो आपके वेग जैसे ही है, फिर कोई इश्यू नहीं है। ये रट लीजिए आप, चाल और वेग को रट लीजिए, एल टी माइनस वन है। और त्वरण हम कहते हैं, त्वरण है चाहे मंदन है या इसके प्रकार, त्वरण है या मंदन है इसके प्रकार यदि हम यूज करेंगे तो वहां पर भी आप वही चीज पाएंगे। तो क्या लिखें, वेग बटा समय, तो L one T minus one upon हमारे पास कितना टी, तो L one T minus two हो जाएगा, कोई इश्यू नहीं है। संवेग जो होता है वो हमारा, वो भी इसी डिपेंड होता है, तो अपन इसको क्या लिखते हैं, संवेग हमारे पास क्या होता है, एम इंटू we होता है ना, एम इंटू वी. तो एम क्या, एम वन और वे क्या था, L one T minus one, तो M one L one T minus one इसको अपन कर लेंगे। फोर्स हम लोग लेते हैं एम इंटू ए, तो ये भी इससे मिल रहा है, एम वन हो गया, ए क्या था L one T minus two, तो इसकी L one T minus one और इसकी L one T minus two हमको याद अच्छे से कर लेनी चाहिए, उसके बाद सब इनसे मिल जाती हैं। यदि बात करता हूं कार्य ऊर्जा या इनके प्रकार जो हैं, तो कार्य ऊर्जा जैसे है तो इसको अपन देखें तो हमारे पास W होता है वो F इंटू डी, बल गुणा विस्थापन, विस्थापन क्या है, लंबाई का प्रकार है, इसका इसका वी में सूत्र होता है L1, तो F क्या था, तो F था मेरे पास यहाँ, F को अपन लिखें तो M1 ये आपका L1 T minus का टू है, तो F M one L one T minus two into distance, तो M one L two T minus two इसका डायमेंशन फॉर्मूला हो जाएगा। पावर की बात करते हैं तो कार्य बटा समय, कार्य बटा समय, तो अगर मैं यहाँ देखो M one L one T minus two था ना, तो इसको अपन सॉल्व करेंगे तो ये आपका M one L two T minus two आ जाएगा, और फिर इससे इसको अपन टाइम से डिवाइड करेंगे, इसको अपन टाइम से डिवाइड करेंगे तो देखिए हमारे पास M one L two T minus two upon T आएगा, उस टी को अपन वापिस यहाँ से ऊपर ले जाएंगे तो M one L two T minus three बन जाएगा। ठीक है, तो इस तरह शक्ति का हो जाएगा। प्रतिबल है क्या, प्रतिबल एक तरह से होता है एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल, फोर्स अपॉन एरिया है, ये आपका फोर्स अपॉन एरिया है। तो आप यहाँ ये भी कर सकते हैं, कई प्रकार के प्रतिबल होते हैं, आयतनीय प्रतिबल होता है, दृढ़ता प्रतिबल होता है, आपका रेखीय प्रतिबल होता है, यानी प्रतिबल और उसके सारे प्रकार, या दाब जो है वो अपन पढ़ते हैं, तो दाब का भी ये होता है फोर्स अपॉन एरिया। तो ध्यान दें इसमें कि फोर्स हमारे पास क्या था, M one L one T minus का टू अपॉन एरिया, यानी एल की पावर दो, तो लंबाई एल वन, एरिया एल की पावर दो, आयतन एल की पावर तीन, ये हमने याद कर लिए, उसके बाद कोई इश्यू है नहीं। तो इसको अपन यहाँ से वन से वन काट देंगे तो देखो हमारे पास इससे वैल्यू क्या आएगी, देखो इसको अपन यहाँ देखेंगे तो ये एक पावर इससे हो जाएगी कैंसिल, तो ये हो जाएगा आपका answer M one L minus one और टी माइनस टू आ जाएगा। तो ये बेसिक जो हमारे पास राशि है उनकी तो हमको याद कर लेनी ही चाहिए, तो मेरे हिसाब से याद होती है, उसके बाद सारी इससे बन जाती हैं। बढ़े आगे, ओके। तो नेक्स्ट देखो, अब है गुरुत्वाकर्षण नियतांक है, प्लांक नियतांक है, गैस नियतांक है, शांता गुणांक है, स्टीफन नियतांक है, उनका भी थोड़ा सा अपन देख लेते हैं। और ये 2020 या 19 में जो, अच्छा इसमें उष्मा चालकता गुणांक जो है, हीट कंडक्टिविटी, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है अभी 2020 में, 2020 या 19 शायद उनमें से किसी एक में पूछा गया। तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक ये सबसे फेवरेट, सबसे फेवरेट ये डायमेंशनल फॉर्मूला होता है जो कि हमको रट लेना चाहिए। रट लो इसको, तो आप, मैं इसको ऊपर बता दूंगा अभी। ओके, तो हम बात करते हैं सबसे पहले कौन सा, गुरुत्वाकर्षण नियतांक। तो देखिए अपन पढ़ते हैं F is equal to G M one M two by R square होता है। इससे अपन निकालते हैं जी। तो जी हमारे पास क्या बन गया, देखो जी हमारे पास बन गया F into R square upon M one into M two, ये बनेगा। अब फोर्स हमको मालूम है, आर हमको मालूम है, इसको अपन यूज करेंगे। फोर्स का डायमेंशन होता है क्या, देखो M one L one T minus का टू, ये हो गया आपका एल की पावर दो, अपॉन मास का होता है एम वन, तो एम वन वन कितना हो गया, एम की पावर दो। अब इसको अपन काटा और इसकी पीटी करेंगे तो देखो ये वन से वन कैंसिल हो गया और ये वन रह गया, वन रह गया, ये नहीं रहा क्या, वन रह गया, देखो ये वन रह गया। तो अब इसको ऊपर ले जाएंगे तो हमारे पास जो वैल्यू रहेगी देखो ये हो गई m की पावर माइनस वन, एल की पावर थ्री और t की पावर माइनस का टू। दो एल वन ये पड़ा, टू यहाँ पड़ा। तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक जो है ना उसमें तो डायमेंशंस फिक्स होती है वन थ्री टू, रट लो इसको वन थ्री टू, ये पहला माइनस, दूसरा प्लस, तीसरा माइनस, याद कर लो इसको one three two one three two one three two one three two two one three two, पहला माइनस दूसरा माइनस और बीच वाला कैसा आपका प्लस होता है। कैसे ये बिल्कुल ऐसे बोलो दो तीन बार तो आपके माइंड में स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा काम आने वाला है और इसमें समय आप बचाएं इसको, है ना। वन थ्री टू, पहला माइनस दूसरा माइनस, बीच वाला कौन सा प्लस का है। ओके, कई बार काम आता है, क्वेश्चन इसमें काम आए हुए हैं, अभी अपन क्वेश्चन देखेंगे, NEET में आए हुए क्वेश्चन उसमें डायरेक्ट उसमें यूज करेंगे तो अपना समय बच जाएगा। अगर मान लो जी का खुद का प्रश्न आता है, कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास इतना समय होता है कि अपन इसको आराम से निकाल लेंगे। पर अगर जी कहीं यूज करना हो, जी की डायमेंशन का यूज करके हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना हो, तो भाई फिर तो हमको इसको याद रखना ही पड़ेगा ना। नहीं इसको पहले इसको सॉल्व करेंगे, वो सॉल्व करने वाला टाइम हम बचा पाएंगे जब इसको अपन रट लेंगे। ओके, बढ़े आगे, तो ये फर्स्ट हो गया। बात करते हैं फिर प्लांक नियतांक की। तो प्लांक नियतांक में आ जाओ। देखो हमें जब भी कोई डायमेंशन सॉल्व करनी हो एग्जाम में तो ऐसे किसी फॉर्मूले का सिलेक्शन करना चाहिए जिसमें जो अदर क्वांटिटीज हैं वो कम से कम नॉन हो, जिनके डायमेंशन हमको पहले से मालूम हो। जैसे हमको निकालना है प्लांक नियतांक, तो ये तो कई जगह आता है। जैसे मान लो अपन बात करते हैं कोणीय संवेग जे पढ़ते हैं अपन, जे पढ़ते हैं हम लोग, कोणीय संवेग जे पढ़ते हैं, तो कोणीय संवेग जे जो है प्यारे बच्चों वो होता है देखो जे बराबर N H upon two pi होता है। अब मुझे एच निकालना है तो जे मालूम नहीं है, चलो फिर अगर मैं जे की बात करता हूं तो ये हो गया एम वी आर हो गया।
एच प्लांक कांस्टेंट, एन मुख्य क्वांटम संख्या एक दो तीन, संख्याओं के मात्रक नहीं होते हैं, संख्याओं के मात्रक नहीं होते हैं, पर एक अपवाद है इसका, तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं या विद्युत क्षेत्र रेखाएं होती हैं, वो भी रेखाएं संख्या ही हैं, पर वो भौतिक राशियां भी हैं। विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, वो संख्या के साथ साथ में भौतिक राशि को रिप्रेजेंट करती हैं। इसलिए आपको पूछे विद्युत क्षेत्र रेखाओं की डायमेंशन, तो आपको उस फंक्शन का फाइंड करना पड़ेगा। तो सभी संख्याएं, सिंपल कहता हूं सभी संख्याएं, हाँ जो वास्तविक संख्याएं आपकी हैं, पूर्णांक हैं, ये सब, ये जो उनका तो कोई डायमेंशन नहीं होता, कोई उनका मात्रक नहीं होता है साहब। ओके, तो देखिए अब जे हमें देखा था H sorry N H upon two pi हो गया, ये आपका एम वी आर हो जाएगा, कोई इशू नहीं, इससे आपको एच निकालना है तो आराम से इसको सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ देखो, ये जब भी आपको अब डायमेंशन निकालनी है तो जिनके संख्या है, जो प्योर संख्या, उसका हमें कोई लेना देना नहीं होता, तो एच इक्वल टू देखो ओनली एम वी आर हो गया। तो यहाँ एक फायदा हमारे को ये हुआ कि जो डायमेंशन किसकी है, प्लांक नियतांक की, वो ही किसकी कोणीय संवेग की है। और ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा बार रिपीट हुआ है। जैसे जी की डायमेंशन वाला क्वेश्चन है, सबसे मल्टी रिपीटेड क्वेश्चन है, उसी तरह से आपसे पूछता है कि कौन सी ऐसी राशियां हैं जिनके डायमेंशन सेम होते हैं, तो पहला ऑप्शन ही आता है प्लांक नियतांक कोणीय संवेग। या ये ये बहुत बार पूछा गया है कि कोणीय संवेग की जो डायमेंशन है वो किसके तुल्य है, प्लांक नियतांक की। उल्टा ही पूछा जा चुका है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ इसकी डायमेंशन निकालनी हो ना एच की, तो अपन क्या लिखें, देखो एम तो मास है एम वन, वेग अभी अभी पड़ा L T minus one, R distance है, काइंड ऑफ लेंथ है आपका एल वन, तो करो इसको mix M one L two T minus one, इसका फॉर्मूला बन जाएगा। क्या देखो इसके और फॉर्मूले भी अपन लेते हैं, ई is equal to अपने पास एच न्यू भी होता है, ई बराबर एच न्यू भी होता है, तो ई एनर्जी है, म्यू फ्रीक्वेंसी है, न्यू फ्रीक्वेंसी हमारे पास है, तो इससे भी अपन ज्ञात कर सकते हैं एच मेरे पास कितना, ई अपॉन ये आपका म्यू हो जाएगा, ई एनर्जी कितना है, एम वन है, एल टू है, टी माइनस का टू है, अपॉन कितना म्यू, म्यू एक्चुअली है क्या, वन अपॉन टी होता है, टी ऊपर चला गया तो टी को मैं यहां लिख दूं, तो देखो M one L two T minus one हो गया। देखो यहां भी अपन ने ज्ञात किया था ना, ये एम वन था, एल टू था, टी माइनस वन, और इसको भी आप चेक कर लीजिएगा, एम वन एल टू ये टी माइनस का टू है, एक प्लस का और आ गया, तो इसको अपन जब सिंप्लीफाई करेंगे तो M one L two T minus one इसका डायमेंशन फॉर्मूला हो जाएगा। तो यहाँ एक बात और इंपॉर्टेंट है, हम किसी राशि की डायमेंशन किस फॉर्मूले से ज्ञात करते हैं उस पर डिपेंड नहीं करता है, राशि कौन है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। और फॉर्मूला हमें सबसे इजी वाला यूज करना चाहिए। देखो हमने इसको यूज किया तुरंत आ गया, यहाँ इसमें कोई इश्यू ज्यादा हुआ नहीं, आराम से एम वी आर अपन जानते हैं, ये भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तो दोनों का काम बिल्कुल वाजिब है, कोई सा भी आपके हाथ लग गया उससे आपने कर डाला। ओके, गैस कांस्टेंट है तो देखो PV is equal to हम लोग लेते हैं एनआरटी, जो आदर्श गैस समीकरण है। यहाँ देखो जो पीवी है आपको निकालना है आर का मात्रक, ठीक है। तो पीवी आप लोग पढ़ते हो थर्मोडायनेमिक्स में, था ना, उसमें कार्य होता पी डेल्टा वी। तो पी डेल्टा वी एक तरह से कार्य को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसलिए पी और वी का जो डायमेंशन है वो किसके तुल्य है, कार्य और ऊर्जा के तुल्य है। M one L two T minus का टू है, M one L two T minus two, आपको आर निकालना है। उसके बाद देखो N number of mole, T temperature, दोनों आपको मिल गए, तो कोई इश्यू है ही नहीं, कुछ करना ही नहीं है, आपको आर निकालना है। तो पीवी अपॉन एन टी आ गया। तो पीवी क्या है, एनर्जी है, M one L two T minus का two upon mole into kelvin, उसको अपन ऊपर ले गए तो देखो कितना आसानी से अपन कर पा रहे हैं इसको कि आर इज इक्वल टू, ये देखो M one L two T minus का टू और ये मोल इनवर्स और ये हो गया आपका केल्विन इनवर्स। कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा। यहाँ देखो पीवी का जो डायमेंशन है और आरटी का भी एनर्जी है, आरटी का पूछो ना, RT N number of mole है भाई, तो देखो पीवी एनर्जी के तुल्य है, आरटी भी एनर्जी के तुल्य ही है। ओके, अब बात करते हैं अपन श्यानता गुणांक। तो श्यानता गुणांक में देखो एक अपन पढ़ते हैं formula F equal to six pi eta R into V T होता है ना। तो इससे अपन देखो यहाँ सिक्स पाई तो नंबर है, ये तो नंबर है, इसको उड़ाओ यहाँ से, आपको देखो ये ईटा यहाँ पे श्यानता गुणांक है, इसकी डायमेंशन निकालनी हो तो हम ईटा क्या लिख पाएंगे, फोर्स अपॉन कितना, देखो R into V T. R यहाँ पे ठोस जो गेंद होती अपन लेते हैं, यूज करते हैं, उसका रेडियस है वी टी, यहाँ पे सीमांत वेग है, सीमांत वेग काइंड ऑफ वेलोसिटी, मैंने कहा था वेग के प्रकार में आ गया। तो अब देखो यहाँ फोर्स ये होता है आपका M one L one T minus का टू अपॉन यहाँ मेरे पास आर है एल की पावर वन और वी टी है L T minus one, L T minus one. अब देखिए ये एल वन से एक बार एल उड़ा देता हूं मैं यहां से, और कुछ उड़ने वाला है नहीं, ये टी की पावर माइनस वन है, इससे भी इसको उड़ा दें को, तो टी की पावर अगर वन को मैं यहां से उड़ाता हूं तो देखो ये टी की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस एक उड़ गया तो यहां माइनस का वन रह गया, तो शेष क्या रहा देखो एम वन एल की पावर माइनस वन और टी की power minus one, M one L minus one और टी माइनस वन, ये इसका डायमेंशन फॉर्मूला बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। स्टीफन नियतांक इसको भी देखना है, ये सब इंपॉर्टेंट है, तो इन सबको अपन देखेंगे भाई, सबको पढ़ेंगे हम लोग। तो स्टीफन नियतांक जो होता है वो आप पढ़ते हैं, जो स्टीफन लॉ होता है ना, जिसमें अपन पढ़ते हैं कि कोई मेरे पास एक बॉडी है जिसकी आर मान लो रेडियस है और इसका टेम्परेचर कितना टी है, तो अगर इसका टेम्परेचर टी है, इसको अपन मान लें आइडियल ब्लैक बॉडी, आदर्श कृष्णिका, तो इसमें अपन पढ़ते हैं इसके एकांक एरिया से प्रति सेकंड जो निकलने वाली एनर्जी होती है, एकांक एरिया से प्रति सेकंड निकलने वाली उसमें जो ऊर्जा होती है वो हम लोग पढ़ते हैं कि ताप की पावर चार के समानुपाती होती है, टी की पावर फोर। फिर अपन लगाते हैं समानुपाती स्थिरांक कितना सिग्मा आता है, और उस सिग्मा पर यहां निकालते हैं। देखो तो मेरे पास वैल्यू कितनी आई, ई अपॉन कितना ए टी इंटू टी की पावर फोर, बस हो गया काम। अब देखिए यहाँ पर ई तो टाइप ऑफ एनर्जी है, उसमें ऊर्जा हो, प्रकाश ऊर्जा हो, ध्वनि ऊर्जा हो, ऊर्जा तो ऊर्जा होती है भाई। तो यहाँ कितना M one L two T minus का two, M one L two T minus two, देखो ये हो गया आपके पास M one L two T minus का टू अपॉन ए, एरिया है, काइंड ऑफ एरिया, कोई इश्यू नहीं है, तो एल की पावर दो, टी समय है तो टी की पावर वन, टी यहाँ कैपिटल टी है वो तापमान है, टेम्परेचर है, उसको लिखें केल्विन की पावर फोर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो एल टू से एल टू यहाँ पे कैंसिल हो गया, टी की पावर है एक ऊपर चली जाएगी, तो मेरे पास है एम की पावर वन और एल की पावर माइनस का थ्री और के की पावर माइनस का फोर, तो एम वन एल की पावर, सॉरी एल की पावर कितना जीरो हो गया ना, इसको अपन यहाँ से करते हैं कैंसिल, तो एम की पावर तो वन है, एल की पावर हमारे पास कितनी होगी जीरो, टी की पावर माइनस का थ्री और के पी के की पावर माइनस का फोर, ये इसका डायमेंशनल फॉर्मूला वो बन जाएगा। ये के की पावर फोर हो जाएगा, के की पावर माइनस का फोर, कोई दिक्कत नहीं। तो अगर हमको बेसिक फॉर्मूले ध्यान हो अच्छे से तो फिर कोई समस्या नहीं है, आराम से सबकी डायमेंशन सब निकाल सकते हैं। बढ़े आगे, तो देखिए नेक्स्ट हमारे पास है वीन का विस्थापन नियतांक। तो वीन का विस्थापन नियतांक भी अपन पढ़ते हैं, तो वहां किसी आइडल ब्लैक बॉडी से जो वेवलेंथ निकलती है, रेडिएशंस निकलती है, वो अपन कहते हैं उसके परम ताप की व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो लेमडा is equal to होता है बी अपॉन टी। तो यहां से अपन निकालते हैं बी, तो है लेमडा इंटू टी। अब लेमडा है क्या, तरंग दैर्ध्य है, क्या लेमडा तरंग दैर्ध्य है, एक चक्कर को पूरा करने में तय दूरी है, दूरी का मतलब काइंड ऑफ लेंथ है, दूरी का लंबाई का प्रकार ही है, इसलिए दूरी का मात्रक तो कौन सा है, मीटर है। इसका डायमेंशन कितना हुआ, एल की पावर वन है, टी हमारे पास समय है, तो इसलिए बी का जो डायमेंशन अपन लिखेंगे तो लेमडा मतलब एल की पावर वन, ये टी है टेम्परेचर तो कितना केल्विन की पावर वन है, तो एक्चुअली एल की पावर वन और केल्विन की power one, L one K one, ये इसका डायमेंशनल फॉर्मूला बन जाएगा। बिल्कुल सिंपल है, lambda into T, length into temperature. Okay, उसके बाद है उष्मा चालकता गुणांक, हीट कंडक्टिविटी। तो आपको मालूम है कि जब दो सरफेस या कोई सिंपल मान लो हमारे पास ये कोई बॉडी है, यहाँ इसका टेम्परेचर कितना टी वन है, ये टी टू है, जो हीट यहाँ से इंटर करके यहाँ से जा रही है, तो मान लो जो सरफेस जहां से ये आपकी हीट इंटर कर रही है उसको अपन यहाँ यूज करें, तो ये देखो इसका जहां से हीट इंटर करे उसका एरिया ए है, इसका लेंथ मान लो कितनी एल है। तो अब यहाँ इस सरफेस से हीट इंटर होकर के यहाँ से जब बाहर निकलेगी तो उस कंडीशन में अपन पढ़ते हैं rate of flow of heat, rate of flow of heat, यानी पर सेकंड कितनी हीट यहाँ से जा रही है, उसको अपन कहते हैं delta Q by delta T. वो हमारे पास कितना होता है, उसको अपन लिखते हैं के ए और delta T by delta X, K A delta T by delta X, ये एनर्जी है।
इस समय है M one L two T minus का टू अपॉन कितना T one is equal to K, ये आपका है उष्मा चालकता गुणांक, ये हमें फाइंड करना है, आप खुद कर लेंगे। ए, ए है एरिया, एल की पावर दो, ये डेल्टा टी टेम्परेचर है, डेल्टा टी क्या ताप में परिवर्तन है, ताप में परिवर्तन हो चाहे ताप हो, इसका तो हमारे पास है केल्विन, डेल्टा एक्स क्या है दूरी, kind of length L one. तो वापस बोल रहा हूं M one L two T minus का two upon T is equal to K हमें फाइंड करना है, ए हो गया एल टू, डेल्टा टी क्या है टेम्परेचर थीटा या केल्विन के वन, और डेल्टा एक्स हमारे पास क्या लंबाई एल वन, इसको यूज करते हुए के को फाइंड कर लीजिएगा। NEET में क्वेश्चन पूछा हुआ है, आप इसको आराम से देख लीजिएगा। ओके, उसके बाद है बोल्ट्जमैन नियतांक। बोल्ट्जमैन नियतांक ये कहाँ पे आता है, हम लोग पढ़ते हैं कैटेगरी के अंदर, आपको ध्यान हो कि जो गैसीय अणु होती हैं उनकी जो एवरेज अपन एनर्जी पढ़ते हैं, काइनेटिक एनर्जी एवरेज क्या होता है थ्री बाई टू के टी। देखो three by two K T, three by two K T, तो यहाँ के टी ये एनर्जी अपॉन टेम्परेचर, भाई थ्री बाई टू तो क्या है, सिंपल एक नंबर है, एक संख्या है, आपको यहाँ निकालना है के बोल्ट्जमैन नियतांक की डायमेंशन निकालनी है, तो हमारे पास है energy upon time, sorry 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 energy upon temperature, कुछ करना ही नहीं यार। यहाँ काइनेटिक एनर्जी क्या होता है एम वन एल टू, तो एनर्जी कोई सी काइनेटिक हो, पोटेंशियल हो, थर्मल हो, इलेक्ट्रिकल हो, कुछ भी एनर्जी हो, स्टोर्ड एनर्जी हो, मैग्नेटिक हो, कुछ भी हो जाए, तो एनर्जी पर कुछ शब्द थोड़े ध्यान रखने पड़ेंगे आपको। जैसे मैं बोल दूं कि एनर्जी डेंसिटी, ऊर्जा घनत्व है, वो होती है एकांक आयतन की ऊर्जा, ऊर्जा बटा आयतन, वो अलग कहानी हो गई। तो काइनेटिक एनर्जी है तो इसका मतलब ये हो गया M one L two T minus का टू अपॉन कितना केल्विन, तो इसका डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो जाएगा M one L two T minus two into कितना के माइनस वन, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, कर लेंगे। तो कोई बड़ी इसमें विशेषता नहीं होती है, पर फॉर्मूले आपको ढंग से याद होने जरूरी होते हैं। तो अब इसी के साथ अपन आगे बढ़ते हैं। देखो ओके, तो नेक्स्ट देखिए वैज्ञानिकों के नाम के आधार पर कुछ व्युत्पन्न मात्रक है। ये सिंपल याद करने वाला खेल होता है, इसमें बस इतना ध्यान रखना है कि अगर नाम के आधार पर मात्रक हो और उसको पूरा लिखा जाए तो हमेशा स्मॉल लेटर्स में लिखा जाएगा, और उसका केवल एक संकेत यूज करना हो, उसका सिंबल लेना हो, वो होता है हमेशा कैसे, अगर संकेत भी एक एक नंबर का हो, जैसे आप देखो एन जूल जे, वाट का डब्ल्यू, कूलाम का सी, वोल्ट का वी, अगर एक सिंगल अंक के रूप में है, एक संख्या के रूप में है, तो उस कंडीशन में तो हमेशा कैपिटल लेटर पाएगा। यदि दो नंबर में है या दो से ज्यादा के रूप में है तो फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होगा, उसके बाद हो गया आपके स्मॉल लेटर्स। ये कुछ इसके रूल्स हैं लिखने के। जैसे तो वेबर है तो डब्ल्यू कैपिटल में है, उसके बाद कैसा आपका बी है वो स्मॉल लेटर्स में आ गया। तो ऐसे कुछ मात्रक हैं आपको याद करने पड़ेंगे। बल का है न्यूटन हो गया, आवृत्ति का आपको है मालूम हर्ट्ज, ऊर्जा कौन सा आपका जूल हो गया, शक्ति का कौन सा वाट होता है, आवेश का मात्रक कूलाम होता है, विभव कौन सा होता है आपका वोल्ट, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है वो टेस्ला होता है, गाउस भी होता है सीजीएस में, पर ये हमने बात कर रहे हैं कि उसमें ऐसा सिस्टम के अंदर होते हैं। ओके, रेजिस्टेंस का मात्रक ओम है। और फिर अपन बात करते हैं प्रेरकत्व है जो है हेनरी, ये होता है हेनरी पर मीटर। हेनरी और हर हेनरी पर मीटर ये थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। तो जो अपने पास है ना इंडक्टेंस होता है, कैपिटल एल का जो मात्रक है वो हमारे पास हेनरी है। एक हम लोग पढ़ते हैं म्यू नोट, एक हम पढ़ते हैं म्यू, एक हम पढ़ते हैं म्यू आर। तो म्यू नोट होती है चुंबकीय पारगम्यता, निर्वात की चुंबकीय पारगम्यता, ये है माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता, और ये है माध्यम की निरपेक्ष यानी एक तरह से आनुपातिक, ये है निरपेक्ष चुंबकीय पारगम्यता है, माध्यम की निरपेक्ष यानी एक तरह से अपन कहते हैं ना म्यू इक्वल टू होता है ये mu naught into mu R. तो इसे अपन ज्ञात करते हैं म्यू आर, तो वो होता है हमारे पास म्यू अपॉन म्यू नॉट। तो ये तो डायमेंशन लेस होता है, इसका कोई बीमा कोई मात्रक नहीं होता है। कौन? म्यू आर का, जिसको अपन आगे और अभी देखेंगे। तो ध्यान रखना है कि हेनरी मात्रक किसका है, यह है प्रेरकत्व का, जो दो प्रकार के होते हैं, सेल्फ इंडक्टेंस एंड स्व प्रेरकत्व और अन्योन्य प्रेरकत्व, दोनों के मात्रक हेनरी होते हैं। और हेनरी पर मीटर किसका है, या तो निर्वात की चुंबकीय पारगम्यता का या फिर माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता का, म्यू आर का नहीं है, ध्यान से समझ लेना भाई। ओके, बढ़े आगे। नेक्स्ट, अब ये कुछ हमारे पास राशियां हैं जिनकी जो डायमेंशंस वगैरह हैं काफी हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं, बाकी सब आप लोग याद करेंगे। क्षेत्रफल है एल की पावर दो होती है, घनत्व है mass upon mass upon mass upon volume होता है, तो एम की पावर वन है, वॉल्यूम कितना एल की पावर थ्री, तो एम वन एल की पावर थ्री हो जाएगा ऊपर ले जाने पर। वेग आपका L one T minus one होता ही है, त्वरण है L one T minus two होता ही है। कोणीय वेग क्या था, थीटा अपॉन टी, थीटा कोई मात्रक नहीं होता है, अपॉन टी, सॉरी थीटा का कोई डायमेंशन नहीं होता है, मात्रक तो होते हैं उसके, पढ़े थे अपन ने कौन कौन से, डिग्री था, रेडियन था, सेकंड था, मिनट था, सब कुछ था। ओके, पर उसका डायमेंशन नहीं होता है। कोणीय वेग थीटा अपॉन टी था ना, तो टी की पावर माइनस का वन आ गया। आवृत्ति ये आपका समय वन अपॉन टी, तो टी की पावर माइनस वन हो गया। संवेग अपन ने पढ़ा, सब कुछ पढ़ लिया हमने, तो ये सब आपको ध्यान से पढ़ लेना भाई, है ना, ये सब आपको देख लेना है, ठीक है। अब देखो कुछ क्वेश्चंस हैं, उनको थोड़ा देखें, काम के प्रश्न है सारे के सारे ही। पहला क्वेश्चन है, प्रति इकाई क्षेत्रफल आवेग का वी में सूत्र आपको निकालना है, प्रति इकाई पर यूनिट एरिया। तो ये एक्चुअली है क्या, जिसके साथ भी प्रति इकाई लगा होता है उसको हमेशा फॉर्मूले में नीचे लिखा जाता है। तो प्रति इकाई क्षेत्रफल मतलब एकांक एरिया का आवेग, ये आवेग अब आवेग होता है क्या, संवेग का परिवर्तन, डेल्टा पी अपॉन कौन सा, ए। अब संवेग का परिवर्तन हो कुछ भी कर दो, डेल्टा पी को अपन एम इंटू we के रूप में काम में ले लें, ये लो ए। अब ये एम क्या था, एम की पावर तो वन, वी वेग होता है आपका एल वन टी माइनस का वन अपॉन एरिया, ये एल की पावर दो, इसको सॉल्व कर दो तो M one L minus one T minus one इसका आंसर आपका हो जाएगा। ओके, और ये शायद अपने शांता गुणांक अपन ने पढ़ा था, M one L minus one T minus one. अब ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि शांता गुणांक है किसके तुल्य है, ऑप्शन ये मिल गया, ठोक दिया। One upon two pi, one upon root L C, R upon L, R C, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट है। तो अब इनकी अगर फॉर्मूले याद हो अगर आपको, जैसे अपन पढ़ते हैं आर सी डी सी परिपथ पढ़ते हैं, आर सी डी सी परिपथ में अपन लोग पढ़ते हैं Q is equal to Q naught और ई की पावर माइनस का हम लोग पढ़ते हैं टी अपॉन आर सी, कोई फॉर्मूला होता है। अब देखो यहां जो आप पढ़ते हैं ई एक्सपोनेंशियल फंक्शन है और इसकी ऊपर जो पावर लिखी होती है वो हमेशा डायमेंशन लेस होती है। यदि आपको ध्यान हो अपन आगे इसको पढ़ेंगे वैसे ये डायमेंशन लेस होता है, तो इसको मतलब क्या लिखेंगे, यानी T upon R C is equal to one, तो R C equal to T हो गया। तो आर सी क्या है, समय है, इसलिए इसका मात्रा क्या होगा, सेकंड होगा, इसकी डायमेंशन कितनी होगी, टी वन होगी। इसी प्रकार से जो अपन पढ़ते हैं आर एल सर्किट, तो वहां पर पढ़ते हैं current I is equal to I naught और ई की पावर माइनस का वो हम पढ़ते हैं R T by L, R T by L. तो इसको भी मैं ऐसे कन्वर्ट करता हूं। देखो यहां पर भी देखो ये आपका जो R T by L equal to one ही है, जो भी पावर होती है वो हमेशा कितनी वन होती है। कोई भी संख्या मेरे पास है, दो की पावर मान लो मैं दस करता हूं, ई की पावर मैं दस करता हूं, कुछ भी लिखता हूं, तो ये पूरी ये पूरा का पूरा नंबर और इसकी पावर हमेशा डायमेंशन लेस होती है, और डायमेंशन लेस जो होती है उसको अपन वन से लिखते हैं। एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो, तो किसी की पावर जीरो है तो वन होता है, one into one into one क्या वन हो गया। तो ध्यान दें ये जो पावर हमने तो उसको यूज करा है, तो पावर यहाँ पे कितनी वन मैंने यूज करी, यहाँ पर भी आर टी बाई एल को मैंने वन यूज करा, तो ऐसे में R T by L equal to one हो जाएगा। तो आर सॉरी टी मेरे पास कितना एल अपॉन टी आ गया, तो एल अपॉन आर, सॉरी वापस बोल देता हूँ उसको, यहां से अपन निकालेंगे तो मेरे पास टी है कितना एल बाई आर, तो एल अपॉन आर समय का प्रकार है, टाइम का एक प्रकार है, इसलिए इसका मात्रक होगा सेकंड, और डायमेंशन किसकी आएगी टी वन आ जाएगी, कितनी टी वन, तो इसको अपन आराम से कर पाएंगे। ओके, फिर आपका है one upon root L C है, तो one upon root L C को भी देखें भाई, one upon root L C को देखें तो आपको मालूम है ऐसी कोई फीचर जो आती है वो एल जो आपका एल सी ऑसिलेशन जो आप पढ़ते हैं है ना, वहां कुछ बात आती है, या अपन पढ़ते हैं रेजोनेंस सर्किट पढ़ते हैं वहां आता है, तो आप वहां लिखते हो कि X L equal to X C, X L omega into L equal to अपन पढ़ते हैं वन अपॉन ओमेगा सी, याद करो आप, है ना। इसको इधर ले आऊं तो ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू हो गया one upon L C, omega मेरे पास कितना one upon root L C, तो ओमेगा वैसे है कितना, तो two pi by T, two pi संख्या है, तो टी रूट एल सी है।
टी का तुल्य किसका है, रूट एल सी, यानी रूट एल सी का मात्रक क्या है, सेकंड है, और वन अपॉन रूट एल सी क्या है, सेकंड का इनवर्स, तो टी की पावर माइनस का वन, टी की पावर माइनस वन। अच्छा जो आर सी, अब देखो यहां से बात और समझना कि X L equal to omega into L, X C मेरे पास कितना वन अपॉन ओमेगा सी, इसका मात्रक क्या ओम है, इसका मात्रक भी ओम है। तो इसलिए यदि मेरे पास जैसे आर सी है, इसका मुझे फॉर्मूला मान लो उससे याद नहीं हो और कोई तरीका मुझे चाहिए, या मेरे पास जैसे मेरे पास आर अपॉन एल था, आर अपॉन एल था, तो क्या करें, इन सब की डायमेंशन निकालने के लिए आप ओमेगा से मल्टीप्लाई, ओमेगा से आप डिवाइड कर दिया करो। अब जैसे ओ सॉरी सॉरी देखें अपने पास था आर, आर अगेन मेरे पास था आर बाई एल या एल बाई आर. दिक्कत क्या आती है, मान लो आर बाई एल रट लिया और क्वेश्चन आ गया एल बाई आर का, वहां समस्या आपकी समस्या आ जाएगी बढ़िया वाली। तो क्या करें इससे बचने के लिए, आप इसको ओमेगा से मल्टीप्लाई करो, ओमेगा से डिवाइड कर दो, इसको भी आपने ओमेगा से मल्टीप्लाई, ओमेगा से डिवाइड। अब ओमेगा इंटू एल ओम और रेजिस्टेंस भी ओम ही है, कट गया। देखो ओमेगा इंटू एल एक्सएल बन गया, एक्सएल का मात्रा क्या होता है, ओम होता है, रेजिस्टेंस are का भी ओम होता है, आपस में कट गया तो वन अपॉन ओमेगा आ गया। और इसको अपन लिखते हैं यहाँ देखो तो two pi upon T, T ऊपर चला गया ना, तो एल अपॉन आर आवर्तकाल के तुल्य है, समय के तुल्य है, इसका मात्रक सेकंड हो जाएगा। इसको ऊपर देखेंगे तो अगेन देखो ये ओमेगा इंटू एल, ये इससे कैंसिल ये हो गया, ओमेगा हो गया, इसको अपन टू पाई अपॉन टी लिख पाएंगे और वन अपॉन टी हो गया, टू पाई संख्या है, कौन है, इसका कोई विमिश्र उत्तर नहीं होता है, तो टी हमारे पास क्या सेकंड, तो इसका वन अपॉन टी अपन लिख पाएंगे या टी की पावर माइनस का वन हो जाएगा। तो यहाँ देखो ध्यान रखना होता है कि एल अपॉन आर समय के तुल्य है, पर आर अपॉन एल है वो आवृत्ति के तुल्य है, दोनों अलग अलग हैं। इस तरह से आगे अपन बढ़ेंगे तो ये भी आपका क्वेश्चन हो जाएंगे। नेक्स्ट देखो ये भी कुछ फॉर्मूले ही हैं, one upon mu naught epsilon naught, तो आपको ध्यान है देखो one upon root of mu naught into epsilon naught is equal to होता है प्रकाश का वेग। इसका अपन स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर करने में देखो हो गया one upon mu naught epsilon naught is equal to C square, और सी प्रकाश का वेग है, और वेग का सूत्र होता है क्या L one T minus one, उसका स्क्वायर है, तो अपन इसको क्या लिख पाएंगे एल टू टी माइनस का टू आ जाएगा। ओके, उसके बाद एल आई स्क्वायर, तो अभी बात करता स्टोर्ड एनर्जी, यू बराबर होता है एल आई स्क्वायर, तो, तो स्टोर्ड एनर्जी है ये तो, तो इसका तो हो गया M one L two T minus का टू, कोई दिक्कत नहीं है। फिर है B square upon two mu naught, ये होती है एकांक आयतन में संचित ऊर्जा, ये है चुंबकीय ऊर्जा घनत्व है। तो ये जो फॉर्मूला आपका है you upon volume है, तो एनर्जी कितनी होती है M one L two T minus का टू अपॉन कितना वॉल्यूम एल की पावर थ्री। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो एल की पावर दो इससे कैंसिल, तो एम की पावर वन, एल की पावर माइनस का वन और टी की पावर माइनस का दो, ये इसका डायमेंशन हो जाएगा। एप्सिलॉन इंटू ई स्क्वायर, ये भी क्या है, ये भी आप पढ़ते हो हाफ एप्सिलॉन ई स्क्वायर, ये भी आपका इलेक्ट्रिक एनर्जी जो है ना आपकी वैद्युत स्थिति ऊर्जा होती है, उसका भी ये एनर्जी डेंसिटी है। ये भी एकांक आयतन में संचित विद्युत विद्युत स्थिति ऊर्जा का मान होता है, तो ये भी इस तरह से ही है। तो इन दोनों की मात्रा समान ही है। ई अपॉन बी की अपन बात करते हैं, देखो E upon B electromagnetic wave में हम लोग इसको पढ़ते हैं, तो आपको एक चीज ध्यान होगी जिसको अपन कहते हैं वेलोसिटी सिलेक्टर होता ना, वेग चयनकारी। वहां पर दोनों फोर्स बराबर हुआ करते हैं, एफ बराबर क्यू ई बराबर करते हैं अपन क्यू वी बी, क्यू से क्यू कैंसिल हो गया, ई मेरे पास कितना वी बी, यहाँ E upon B equal to क्या हो गया, वेग आ गया, वेलोसिटी। तो ई अपॉन बी वेग है एक तरह से, तो L one T minus one हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखो, यदि अवमंदक बल एफ ये समानुपाती किसके, वेग के समानुपाती है, वेग के समानुपाती है, तो समानुपाती स्थिरांक अपन लिखें तो एफ बराबर मैं करता हूं के इंटू we, और इससे मुझे यहां पर के फाइंड करना है, तो फोर्स अपॉन वेलोसिटी हो गया। अब फोर्स की डायमेंशन हमको मालूम है कितनी होती है, एम वन है, एल वन है, टी माइनस का टू है, अपॉन कितना वेलोसिटी का मतलब L one T minus one, L one T minus one. आराम से इसको सॉल्व कर सकते हो, हो जाएगा आराम से, कर लेंगे। तो बस अब थोड़ा सा आपका एक आइडिया बन गया कि हमको कौन कौन सी याद रखनी है। वेलोसिटी है, त्वरण है, बल है, संवेग है, ऊर्जा है, उसके प्रकार है, शक्ति है, वो हमको याद होनी चाहिए। और बेसिक जो फॉर्मूले हैं उनका प्रकार ध्यान होना जरूरी है। अब मान लो पता ही नहीं हो कि एल आई स्क्वायर है क्या, तो फिर हम पहले एल के निकालेंगे, फिर आई से मल्टीप्लाई करेंगे। जब पहले से पता है कि भाई तो एनर्जी डेंसिटी होती है, तो आराम से बिना किसी पेन के हो जाता है। ओनली एनर्जी डेंसिटी माइंड में क्वेश्चन हो गया, energy upon volume M one L two T minus two upon कितना एल की पावर थ्री, तुरंत एल की पावर दो से तीन कट गया, M one L minus one T की पावर माइनस का थ्री, आंसर आ गया, टी की पावर माइनस का टू आ गया आंसर। ऐसे करना होता है, कर लेंगे, बहुत अच्छे बच्चे हैं, बिल्कुल आप करेंगे। बढ़े आगे, Planck's constant and moment of inertia. तो Planck's constant moment of inertia simple देखें आप कि प्लांक कांस्टेंट की बात अपन करते हैं, तो जैसे मैं इसको लिख दूं, प्लांक कांस्टेंट था ना, कोणीय संवेग के तुल्य था, याद करो आप, तो इसके मैं कर दूं एम वी आर, upon moment of inertia. तो कर दो इसको M R square, simple formula, M से एम कैंसिल, एक आर से एक आर कैंसिल, तो हमारे पास रहा क्या, V by R, V by R, V equal to होता है देखो R omega upon R. Simple formula की बात करते हैं, आर से आर कट गया, कोणीय वेग हो गया, आवृत्ति के तुल्य हो गया। अभी क्वेश्चन इस रूप में पूछा गया था कि प्लांक कांस्टेंट और मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, इसका अनुपात कौन सी भौतिक राशि को शो कर सकता है, तो आवृत्ति को शो करता है या ये समय को शो करता है, किसको शो करेगा? तो आपको मालूम है ये आवृत्ति को शो कर सकता है, इसलिए आवृत्ति वाले ऑप्शन को हम अपने यहाँ पर टिक कर सकते हैं। बढ़े आगे। अगेन अब हम वापस इस बात पे आ गए हैं कि मात्रक में अब ये एक तरह से हमारे पास उपयोग है डायमेंशंस के, डायमेंशंस के उपयोग है वो हम यहाँ स्टार्ट कर चुके हैं। तो पहला है मात्रक में परिवर्तन से संख्यात्मक मान में परिवर्तन, इस कॉन्सेप्ट पे एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ देखो एक चीज है कि जब भी कोई भौतिक राशि होती है उसको अपन एक मात्रक पद्धति से दूसरी मात्रक पद्धति में बदलते हैं तो भौतिक राशि के परिमाण में कोई बदलाव नहीं आता है। कैसे? मान लो हमारे पास ये कोई एक छड़ है और इस छड़ की लंबाई मैं ऐसे लिखता हूं कि मान लो इसकी लंबाई मेरे पास एक मीटर है, तो ये मीटर मतलब एम के सिस्टम में लिखा ना, यदि मैं इसको लिख दूं सीजीएस में तो मैं क्या लिखूंगा, 100 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर। यदि मुझे लिखना हो इसको मिलीमीटर बदलना हो तो ये मान लो 100 तो पहले से है और एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं, 10 से गुणा कर दूंगा तो 1000 मिलीमीटर हो गया। तो मीटर, मान लो मीटर मात्रा पद्धति कोई है या एम के सिस्टम है, उसमें लंबाई हमारे पास एक मीटर थी और मैं इसको सीजीएस में बदलता हूं तो मेरे पास वही लंबाई कितनी 100 सेंटीमीटर है। तो क्या ऐसा करने से लंबाई जो है, जो छड़ हमारे पास थी, क्या छड़ की लंबाई अलग हो गई? लंबाई तो उतनी है। तो यहां दें इसमें कि एक और ये जो आपने लिखा एक संख्यात्मक मान है बेटा जी, और यहाँ ये जो एम है वो मात्रक है। संख्यात्मक मान और मात्रक जो है इसका गुणनफल जो है ना वो परिमाण कहलाता है। और एक राशि के मापित मान का जो परिमाण है वो मात्रक पद्धति के बदलने से परिवर्तित नहीं होता है। एक मीटर है वही सौ सेंटीमीटर है, वही आपका कितना एक हजार मिलीमीटर है। इसलिए अब देखो हम इसको ऐसे करते हैं, वन जो है ये था मेरे पास न्यूमेरिकल वैल्यू एन वन, ठीक है, और यू आपका you one था यूनिट। इसी प्रकार से ये N two U two, N three U three, हमारे पास अलग अलग मात्रा पद्धतियां आती गई और सबके हमने यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू आंकिक मान ले लिए। सबको आपस में जब अरेंज करेंगे तो आप क्या देखेंगे, N one U one is equal to N two U two is equal to कौन सा एन थ्री यू थ्री, ये सब हमेशा कांस्टेंट आएंगे। इसलिए हम लोग यहाँ कह सकते हैं कि एन इंटू यू बराबर कांस्टेंट, तो एन समानुपाती वन अपॉन यू।
है ना। इसी से अपन यहाँ लिखते हैं कि n समानुपाती वन अपॉन यू हो गया, तो एन यू बराबर कांस्टेंट, तो आप इसको एन वन यू वन ऐसे N one U one is equal to N two U two कर सकते हो। और मुझे यहाँ पे कोई नई पद्धति में एन टू निकालना हो तो एन टू मेरे पास क्या हो जाएगा, N one into U one by U two हो जाएगा। बस यहां से अपने को याद रखना होगा, क्वेश्चन आपके यहां से हो जाएंगे। अब मैं इसको मिटा रहा हूं और मैं क्वेश्चन पे आ रहा हूं। देखो क्या था कि सीजीएस पद्धति में घनत्व दो केजी दो ग्राम पर सीसी है, ठीक बात है। एक अन्य सीसी का मतलब है centimetre into centimetre into centimetre है भाई, है ना, सेंटीमीटर क्यूब है ये। एक अन्य मात्रा पद्धति में लंबाई व द्रव्यमान की मात्रा क्रमशः दो सेंटीमीटर और चार ग्राम है, तो इस नई मात्रा पद्धति में घनत्व का संख्यात्मक मान कितना होगा। तो देखो अभी मैंने बात करी थी कि आपको जो नई पद्धति है उसमें संख्यात्मक मान निकालना, आपको N2 निकालना है, आपको N2 निकालना है। तो देखो N2 बराबर मैं लिखूंगा N1 one into U one by U two. U one पहली मात्रक पद्धति में मात्रक था, U2 दूसरे में। अब क्या करा करो इसमें, देखो यहां सिर्फ देखो इसको ऐसे कर रहा हूं मैं, N one into U one, ये है M L T, M L और ये T। ये U1 वाले हैं तो फर्स्ट वाले में M1 L1 T1 कर दिया करो, और टू वाले में है तो M2 L2 और इसको T2 कर दिया करो, और इनको अपने अपने ब्रैकेट के साथ लिख दो। और उसके बाद जो भी m की पावर, l की पावर, t की पावर जो उसकी विमी सूत्र में है उसको आप लिख लिया करो, a, b और c, या m की डायमेंशन है, l की डायमेंशन है और ये t की डायमेंशन है, वो आपको लिख देनी है। हाँ एक बात और ऑफ कर सकते हो, कई बार आप क्वेश्चन करोगे तो यहाँ प्लस का भी आएगा, माइनस का भी आएगा। जब कहीं माइनस आ जाए रिवर्स कर दिया करो बचने के लिए, क्वेश्चन आपका जल्दी हो जाएगा। NEET के बच्चे यहाँ पर भी गलती कर बैठते हैं। तो देखो सबसे पहले मेरे पास था कि सीजीएस पद्धति में ये है आपका एन वन यू वन, तो दो तो यहाँ पर है बेटा एन वन, वो ग्राम सीसी द्रव्यमान जी है, सीसी मतलब सेंटीमीटर लंबाई, वो हमारे पास किस रूप में है, वो डेंसिटी के रूप में है। तो देखो अब मैं सीधे यहाँ पे आ रहा हूं, या थोड़ा सा बता दूं आपको कि डेंसिटी आपको दे रखी है हमारे पास कितनी, दो ग्राम इंटू इसको मैं centimetre into centimetre into centimetre कर रहा हूं। तो आपको मालूम है डेंसिटी का जो विमी सूत्र है वो इसे बनाएंगे तो कितना आया देखो, मास m1 upon L की पावर तीन, तो है क्या देखो इसका डायमेंशन फॉर्मूला है m1 L की पावर माइनस का तीन, इसलिए ए तो हो गया वन और बी हो गया माइनस का तीन, बी हो गया माइनस का तीन। फिर कह रहा हूं जब कहीं भी माइनस आ जाए ना तो माइनस आने पे उसको प्लस कर लें, प्लस करने के लिए आप इन राशियों को उल्टा कर दें, इनको रिवर्स कर लें बस, ताकि वहीं का वहीं आपका काम हो जाए। और ये दो यहां पर क्या है, ये पहले वाली पद्धति में इसका संख्यात्मक मान है। तुरंत देखो आप कैसे क्वेश्चन करना है। यहाँ N1 को आप क्या लिखें देखो दो, ठीक है। अब M1 जो पुरानी पद्धति है उसमें M1 हमारे पास है ग्राम, तो आप लिख दो ग्राम।
ओके, M2 है नई मात्रक पद्धति में द्रव्यमान का मात्रक, क्या बोला देखो दो सेंटीमीटर लंबाई का है चार ग्राम, तो M2 हो गया हमारे पास चार ग्राम। अब देखो हमारे वी में सूत्र में इसमें लम, ए, मास की डायमेंशन क्या थी, एक थी, तो आपने एक लिख दिया। उसके बाद अपन आते हैं इसमें लंबाई हो रहा है, लंबाई भी कैसी माइनस के रूप में है, तो बेटा जी मैंने कहा इसको तुरंत रिवर्स कर लो, यहाँ वन बाई टू है ना तो टू पर ले जाओ, टू यानी एल टू और एल वन। अब एल टू एल वन में देखो कि एल टू दूसरी मात्रा पद्धति में लंबाई हमारे पास है दो सेंटीमीटर, तो इसको मैं लिखूंगा दो सेंटीमीटर, और ये थी हमारे पास एक सेंटीमीटर शुरू वाली पुराने वाली, और इसकी पावर क्या कर दो यहाँ पर तीन। अब क्वेश्चन आपका हो गया, ग्राम से ग्राम कैंसिल हो गया, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, तो देखो दो बटा ये है चार इंटू दो की पावर तीन कितना हो गया आठ, उड़ाओ इसको, आठ दूनी सोलह बटा चार, ये चार आंसर आ जाएगा। तो नई पात्र पद्धति में घनत्व का संख्यात्मक मान कितना हमारे पास चार हजार। इसको एक बार फिर समझ ले बिल्कुल सिंपल वे में, जो भी आपके पास राशि है सबसे पहले उस राशि का वी में सूत्र लिख दो, m की पावर कितनी है, L की पावर कितनी है, T की पावर कितनी है, वो निकाल लो। उसके बाद ये फॉर्मूला हमारे पास था N two equal to N one U one by U two, उसको तुरंत लिख दो। वहां पावर्स प्लस में है, जिस रूप में है ऊपर वन बनाएंगे नीचे टू टू आएगा, कोई समस्या नहीं है, पावर लिखी क्वेश्चन सोल्व कर दिया। कहीं माइनस आ गया तो माइनस को बेटा जी पहले प्लस कर लो, और प्लस कैसे करोगे, जो उसमें बीच जो ब्रैकेट के अंदर राशि आती है उसको रिवर्स कर लो, रिवर्स करके प्लस पावर बनाते हुए आप आराम से सॉल्व कर दो, क्वेश्चन आप गलत नहीं हो सकता। ठीक है, बढ़िया। आगे देखो अब इसके कुछ महत्वपूर्ण Features हैं, बड़े इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। देखो विमाओं के कुछ महत्वपूर्ण गुण देखिए आप। पहला गुण है कि समान प्रकार की भौतिक राशियों को ही परस्पर जोड़ा अथवा घटाया जा सकता है। यहाँ बिल्कुल साफ साफ ध्यान देंगे, समान राशियों को, समान प्रकार की भी नहीं, समान राशियों को, बल में बल जुड़ेगा, बल से बल घटेगा, वेग में वेग जुड़ेगा, वेग से वेग घटेगा, है ना। तो जिन राशियों को परस्पर हम जोड़ते अथवा घटाते हैं वो समान राशि होती हैं। मान लो दो न्यूटन का बल है, उसमें दस न्यूटन अपन जोड़ रहे हैं तो बारह न्यूटन बन गया, तो F1 plus F2 F3 जो है वो आपका काइंड ऑफ फोर्स ही बनेगा। तो जोड़ने घटाने वाली राशि हमेशा समान समान राशि होती है। अब जब समान राशि होंगी तो निश्चित रूप से उनके मात्रक भी समान होंगे और उनकी विमा भी समान होगी। ये उल्टा सही नहीं है कि हम समान विमा की राशियों को परस्पर जोड़ सकते हैं, गलत है ये। हम कोणीय संवेग में प्लांक नियतांक को नहीं जोड़ सकते, अलग अलग भौतिक राशियां हैं। तो समान प्रकार की भौतिक राशियों को समान सॉरी समान प्रकार समान भौतिक राशि को ही, यानी एक राशि में उसी प्रकार की राशि को अपन जोड़ सकते हैं और उस राशि में उसी प्रकार राशि को अपन घटा सकते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो ये अपने सिंपल बात होगी। तो जहां भी क्वेश्चन में जोड़ रखा हो ना, वो हमेशा समान विमा के होंगे, वो समान ही राशि आपकी होंगी। तो देखो आपका क्वेश्चन क्या है, यदि ए और बी असमान विमाओं वाली राशियां हैं, यदि विमाएं असमान है तो निश्चित रूप से भौतिक राशियां आपकी असमान ही है। तो देखो ए तथा बी असमान विमा वाली भौतिक राशियां हैं तो निम्न में से कौन सा संबंध अर्थपूर्ण है, उसका कोई रिजल्ट निकलता है, इस चीज को अपन शामिल करेंगे तब ए प्लस बी, तो ए प्लस बी, ए की डायमेंशन अलग है, बी की डायमेंशन अलग है। हम तो कह रहे हैं कि भी जिनको अपन जोड़ते हैं, जिनको अपन घटाते हैं, वो समान विमा की होती हैं, समान भौतिक राशियां होती हैं। या तो ए में बी जोड़ दिया है, असमान भौतिक राशियों को, असमान विमा की राशियों को, असमान मात्रक राशियों को परस्पर जोड़ भी नहीं सकते। इसका मतलब ये संबंध आपका गलत है, ये भी आपका गलत है। हाँ, हम भाग दे सकते हैं, भाग गुणा कर सकते हैं, उनसे नई राशि बन जाएंगी। यहाँ ये भी आपका लेसन बिल्कुल अर्थपूर्ण है, ये भी अर्थपूर्ण है, ये और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ए प्लस हो सकता है कि ए कोई राशि थी, ए की पावर थ्री अपॉन बी करने से कोई राशि ऐसी आ सकती है, वो दोनों बराबर हो सकती हैं, ये बिल्कुल अर्थपूर्ण हो सकता है, ये संभव हो सकता है, पर ये आपके फर्स्ट और सेकंड पॉसिबल नहीं है। ए प्लस में ए करता सही था, A plus B, B plus B करता सही था, B one plus B two करता सही था, A one plus A two करता सही था, पर ये संभव यहाँ, सॉरी ये तो यहाँ संभव है, पर ये चीज आपकी ये दो संभव नहीं है। ओके, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बढ़िया आगे देखो। अब यहाँ देखो इसमें जो की पॉइंट है वो पुराने वाली बात ये देखो, यहाँ कह रहा है कि ए बी तथा सी के विमीय सूत्र ज्ञात कीजिए और जो राशियां कुछ है वो इसमें नौ नंबर आपको दे रखी है। ओके, तो यहाँ दे रखा है कि v यहाँ पर वेग है, t हमारे पास समय है। तो ध्यान दो, यहाँ लिखा v is equal to A T plus B upon T plus C. यहाँ एक फीचर और अपन जानते हैं कि एक v में समीकरण के दो पक्ष होते हैं, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड बराबर है, तो एक सूत्र के दोनों पक्ष समान राशि तो है, तो एक एक सूत्र के दोनों पक्ष हैं वो समान विमा के भी होते हैं, उनको अपन उसको अपन कहते हैं विमीय समांगता का नियम, विमीय समांगता का नियम। तो विमीय समांगता के नियम के अनुसार इस वेग की जो डायमेंशन है वो इस आगे वाले के बराबर है। फिर देखो अपन 80 में अपन जोड़ रहे हैं इसको, अर्थात ये हो गया कि b upon T plus C का जो डायमेंशन है वो 80 के बराबर है। और देखो t में c जोड़ रहा हूं, जिनको जोड़ता हूं वो समान विमा की राशियां होती हैं। तो यहां से स्टार्ट करना, देखो मैं इसको डायमेंशन के रूप में करना हूं मुझे, तो इसको जब सॉल्व करेंगे देखो हमारे पास जो फर्स्ट ए है उसको मैं लेता हूं, तो ए में देखो मेरे पास था क्या है, देखो v बराबर आप लिखो 80 बराबर, देखो बराबर कर लो उसको, आप क्या लिखूं देखो b अपॉन ये t plus सी है ना, तो यहां से आप ले लो कि t बराबर c या c बराबर t। तो c का तो मात्रक हो गया टाइम वाला, टाइम का होता है सेकंड, बीमा लिखनी हो तो t की पावर वन। अब c तो t बन गया, तो आप c के स्थान पे t लिखो ना। अब आपको यदि a निकालना है तो इससे अपन a निकालना चाहते हैं तो मेरे पास देखो a बराबर हो जाएगा v अपॉन t। तो v अपॉन t तो एक तरह से त्वरण के तुल्य है, ये भी प्रश्न बनता है यहाँ किस राशि के तुल्य है, यहाँ इसका विमा क्या बनेगी, तो वेग होता है L one T minus one upon कितना आपका टी वन, तो एल वन टी माइनस का टू, ये त्वरण के तुल्य हो गया, कोई दिक्कत नहीं, ए हमारे पास आ जाएगा। अब देखो यहां से मैं इसको ये भी कहता हूं ना कि v is equal to, देखो यहीं से मैं इसको एक बात और कर दूं, v बराबर कितना मेरे पास है b अपॉन t, तो प्यारे बच्चों b हमारे पास कितना v इंटू टी तो गया ना, तो v हमारे पास था देखो L one T minus का वन इंटू कितना टी वन, ये t से t कैंसिल हो गया, तो मेरे पास b क्या है L one, यानी लंबाई का प्रकार है, काइंड ऑफ लेंथ है, ये डिस्टेंस के तुल्य है, विस्थापन के तुल्य है, दूरी के तुल्य है, इस रूप में आपकी लैंग्वेज है वो प्रश्नों में आ सकती है। तो c टाइम के तुल्य हो गया। तो देखो बहुत सलीके से आप इतना काम करा करो कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, तो ऐसे क्वेश्चनों में तुरंत देख करके आप इतना काम कर लिया करो, जहां प्लस है ना वहां कर दो बराबर, जहां प्लस है वहां कर दो बराबर, जहां बराबर बराबर है, बस इतना काम। कहीं पर भी जहां पर भी आप देख पा रहे हैं, देखो यहां माइनस है ना, कर दो बराबर, यहां बराबर पहले से पढ़ाई है, काम हो गया अपना। यही से ए का टी स्क्वायर हो गया। अब इसको उड़ा दूं भी आपको ए मिल गया, टी स्क्वायर हो गया, इसको उड़ा दिया तो हमारे पास शेष क्या रहा, F is equal to T square upon B square. देखो सीधा आ गया, F is equal to T square upon B V square. आपको बी निकालना है तो बी हमारे पास कितना देखो आ गया, T square upon F into V, force into velocity, force into velocity power होती है, तो देखो डायरेक्टली काम होता है अपना ये, टी के पावर टू अपॉन पावर होती है M one L two T minus का थ्री, सोल्व कर दो इसको, एम की पावर माइनस का वन हो गया, एल की पावर माइनस का दो हो गया, टी की पावर माइनस का फाइव हो गया, बन गया काम। तो ऐसे अपन इसको तो कर पाएंगे देखो, ठीक है। फिर आओ इसमें देखो, जहां पे बराबर तो पहले से पढ़ा कर दो बराबर, करो बराबर, देखो यहाँ बराबर कर दो, जहां भी प्लस है माइनस है उसको बराबर कर दो। वीमा निकालते समय, वीमा निकालते समय कर दिया करो। अब देखो सबसे पहले यहाँ आओ, ये है मेरे पास v बराबर b, v is equal to b, तो जो b है वो तो आयतन बन गया ना, तो L की पावर तीन आ गया। इसमें आओ देखो यहाँ p is equal to कितना मेरे पास a अपॉन वी स्क्वायर है, p बराबर a अपॉन वी स्क्वायर, इससे अपन निकालते हैं a, तो ये हो गया P into V square. P क्या है, प्रेशर है, तो प्रेशर को अपन लिखते हैं फोर्स अपॉन एरिया इंटू क्या है, वॉल्यूम, तो V into V into V कर रहा हूं, एक V को यहां ऐसे कर दूं, देखो इस इसको हटा दूं, यहां पे कर दूं A into L होता है ना वॉल्यूम, एरिया इंटू लंबाई, और इस A से A को उड़ा दूं। अब इसको तो force M one L one T minus का टू, वी वॉल्यूम L की पावर थ्री और L one हो गया एल वन, तो ये L की पावर फोर आ गई। तो देखो इसमें फोर्स हमारे पास क्या था, एम वन एल की पावर माइनस का, सॉरी एल वन टी की पावर माइनस का टू इंटू एल की पावर फोर, तो एम वन एल की पावर फाइव और टी की पावर माइनस का टू, ये हमारे पास इसका भी सूत्र आ जाएगा। ठीक है, तो कोई इश्यू नहीं है। हाँ, अब ए आपने निकाल लिया, बी निकाल लिया, कई बार यहाँ क्वेश्चंस में क्या आता है, आपको ए इंटू बी पूछ लेता है, आपको ए अपॉन बी पूछ लेता है, तो वहां क्या करना है, देखो यहाँ क्या करना है उसका भी आप एक तरीका समझें। अभी मैंने कहा था कि इसको आपने बराबर कर दिया है ना, इसको बराबर कर दिया आपने, इसको बराबर कर दिया, तो आपने यहां से निकाला ए, तो मेरे प्यारे बच्चों ए मेरे पास आया P into the V square, P into V square. मैं यहां से बी निकालता हूं तो बी मेरे पास है वी, तो अगर हम लोगों को ए अपॉन बी निकालना हो तो आपने पी वी स्क्वायर अपॉन कितना वी किया और वी से we cut गया। अब प्रेशर इंटू वॉल्यूम होता है क्या, एनर्जी होता है ना, उष्मा गतिक प्रक्रम में क्या कार्य, तो इसका तुरंत आपको मिल गया M one L two T minus का टू आ गया। यदि हमको यहाँ पर ए इंटू बी याद करना हो तो इसे गुणा कर देंगे तो पी वी की पावर थ्री हो जाएगा, कोई इश्यू नहीं है, याद कर लेंगे। देखो ए इंटू बी निकालना है तो मेरे पास है पी वी स्क्वायर तो पहले से पड़ा है, तो P V P V into V square कर दूं, ये तो हमारे पास क्या है, ऊर्जा हो गई, कार्य हो गया, तो M one L two T minus का टू इंटू वॉल्यूम का स्क्वायर, एल की पावर सिक्स कर दो, क्या दिक्कत है, तो ये सोल्व हो जाएगा, कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ मैक्सिमम जो पॉसिबिलिटी थी इस क्वेश्चन की वो अपन यहाँ से देख पाएंगे। तो जहां प्लस माइनस वहां बराबर करके एक क्वेश्चन बना करके अपने काम है वो सिद्ध हो जाएंगे। बढ़े आगे, नेक्स्ट देखो, अब यहां भी देखो कुछ क्वेश्चंस करने के ही तरीके यहाँ पर है। देखो ये है कि त्रिकोणमितीय फलन जो है, चरघातांकी फलन है, लघुगणकीय फलन है आदि सभी विमा रहित होते हैं, आदि सभी विमा रहित होते हैं। देखो साइन यहाँ थीटा है तो ये पूरा पद ये वाला विमा रहित है। साइन होता ना, साइन होता है क्या, लंब बटा कर्ण, लंब लंब है क्या, काइंड ऑफ लेंथ है, लंबाई का प्रकार है, कर्ण भी लंबाई का प्रकार है, मीटर अपॉन मीटर कट गया। तो देखो थीटा खुद विमाहीन है, साइन थीटा इसी प्रकार ये विमाहीन है, तो इसलिए विमाहीन है तो इसकी डायमेंशन कितनी होती है, m की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो, और इन सबको अपन लिखते हैं one into one into one, one है, जीरो नहीं है, वन है।
तो ये अब साइन थीटा है, कोस है, टेन है, सारे जो आपके छह त्रिकोणमितीय फलन होते हैं साइन कोस टेन, इसके उल्टे सब कुछ, सबके सब में थीटा और खुद साइन कोस टेन ये डायमेंशनलेस होते हैं। जो आपके इनवर्स फंक्शन होते हैं y equal to sine theta में थीटा हो गया या theta equal to sine inverse y, तो देखो अब ये जो इनवर्स फंक्शन है वो थीटा ही तो है ना, तो इसलिए इनवर्स फंक्शन इसकी डायमेंशन वन आएगी, m zero L zero T की पावर वन आएगी, तो ये कोई दिक्कत नहीं है, अपन कर लेंगे यहाँ पर। तो पूरा फंक्शन हमारे पास ये हो जाएगा। फिर देखिए y is equal to है a log e base alpha t, तो यहाँ जो log alpha t है ना, ये पूरा पद, ये पूरा पद डायमेंशनलेस है, साथ में ये पूरा ये वाला भी डायमेंशनलेस है, इसको अपन वन से लिख पाएंगे। अगर ये डायमेंशनलेस है तो y की डायमेंशन a के बराबर हो गई, यहाँ डायमेंशन लेस है तो y की डायमेंशन a के बराबर हो जाएगी, तो यहाँ y और a समान विमा वाले राशियां हो जाएंगी। इसी प्रकार देखो e या दो की पावर कुछ है, दस की पावर है, e की पावर है, तो किसी भी संख्या की जो पावर होती है, घातें जो होती हैं, वो हमेशा विमा रहित होती हैं, और इसमें जो घात खुद प्लस पूरा फंक्शन ये विमा रहता है, ये हम क्वेश्चंस में काम में लेंगे, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, देखो इसमें क्या करना है, इसमें आप जो भी यहां लिखा होता है ना, यहां जो भी लिखा होता है, यहां जो लिखा होता है उसको वन कर दो बस, बाकी अपने आप क्वेश्चन हो जाएगा। तो बढ़े आगे, देखो ये कुछ क्वेश्चन आगे। पहला है कि निम्न निम्न में ए और बी के विमीय सूत्र ज्ञात कीजिए। यहां देखो मेरे पास है y इक्वल टू ए, तो सबसे पहली बात तो यह है कि अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो ए जो है यहाँ ये सब क्या डायमेंशन लेस है, तो पहली बात तो है y is equal to A है, तो जो डायमेंशन y की वही a की है, यानी a का डायमेंशन जो है वो y के डायमेंशन जैसा ही है, और y लिखा है विस्थापन, तो L की पावर वन आ गई। उसके बाद यहां देखो a cos omega t minus का bx, तो ये जो ओमेगा टी है इनको जोड़ रखा है, तो हमने कहा भाई जहां भी जोड़ या बाकी है वो सब बराबर है, तो ओमेगा टी बराबर bx है, और जो भी यहां लिखा है वो डायमेंशन लेस भी है, इसलिए डायमेंशन देखो यहाँ दोनों चीजें हैं, यहाँ दोनों चीजें हैं कि ओमेगा टी बराबर मेरे पास b इंटू एक्स भी है, और साथ में ये एक ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन के अंदर थीटा के स्थान पे है, ये कोण का प्रकार ही है कोई, तो यहाँ पे जो बीटा इंटू एक्स जो है ना, ये ये एक्चुअली वन भी है, डायमेंशन लेस भी है, तो बीटा मुझे या बी निकालना है तो वन अपॉन एक्स तो करना है, और एक्स क्या है मेरे प्यारे बच्चों, एक्स एक्स यहाँ लिखा नहीं क्या, कोई दिक्कत नहीं, एक्स यहाँ पर एक तरह से दूरी ही है, विस्थापन ही है, काइंड ऑफ लेंथ ही है, तो इसको अपन लिखें तो वन अपॉन एल और एल माइनस वन, ये इसका विमीय सूत्र हो जाएगा।
ठीक है, अब आते हैं दूसरे में। देखो यहाँ v is equal to a, v वेग है, तो ये तो एक संख्या की तो वन माइनस थिंग संख्या है, संख्या डायमेंशनलेस होती है। तो आप यहाँ पर भी तो b वाले में स्टार्ट करोगे ना, तो v is equal to हमारे पास a आ गया, तो यहाँ पर भी a तो कितना v बन गया, v तो वेग वेलोसिटी लिखा है, v, v वेग है, तो अगर v यहाँ पर वेग है तो उस स्थिति में ये तो L1 t minus का वन हो गया बस। अब रही बात देखो यहाँ पर कि e की पावर माइनस का बी एक्स टी है, देखो क्या लिखा, e की पावर माइनस का बी एक्स टी, तो जो ऊपर पावर होती है ना, ये पावर पावर खुद डायमेंशनलेस होती है, इसलिए आप वहां क्या लिखोगे देखो ये ओनली बी एक्स टी बराबर हो जाएगा वन, और इस स्थिति में यदि हम यहाँ पे निकालते हैं b तो हो गया one upon x t, x क्या है kind of length, one upon L into t, L one t minus one, L minus one t minus one, ये इसका डायमेंशन फॉर्मूला बन जाएगा। तो बिल्कुल ऐसे आप करेंगे, बिल्कुल ये सारा खेल इस तरह से कोई अलग से है नहीं। अब देखो आगे, यहाँ थोड़ा सा क्वेश्चन अलग है, P is equal to A upon B और फिर E की पावर समथिंग है, यहाँ A यहाँ पर भी छुपा बैठा है और यहाँ भी बैठा है, तो अब B निकालना हो, देखो आप ये ये डायमेंशन लेस है, तो अगर मैं स्टार्ट से बात करता हूं तो C में देखो कि P is equal to मेरे पास A upon B है, एक ही डायमेंशन में यहां से निकालूं, मुझे B निकालनी है तो इसकी जरूरत पड़ेगी, तो इससे B is equal to क्या आएगा A upon P, पर इसके लिए पहले हमको A तो मालूम करना पड़ेगा ना, A कैसे आएगा, तो हम कह रहे हैं E जो लोग का आधार होता है, एक संख्या है दो पॉइंट सात एक आठ, अब किसी संख्या की पावर डायमेंशन लेस होती है, इसलिए आप क्या करो इसमें कि जो भी इसके ऊपर लिखा है उसको कर दो बराबर वन, यानी A Z upon K theta is equal to one. इसको अपन यहाँ सॉल्व कर लें, देखो A Z upon K theta बराबर वन, तो A Z is equal to क्या हो गया, के इंटू थीटा आ गया, देखो के इंटू थीटा। अब एक बात सिंपल सी मैं यहाँ देखो आपके लिए काम में लेता हूं, जेड यहाँ दूरी है कोई इश्यू नहीं है, तो ए हमारे पास तो क्या आएगा K into theta upon Z, Z दूरी है तो इसको तो अपन लिख देंगे एल की पावर वन। अब है के थीटा, तो देखो थीटा मतलब टेम्परेचर, तो ये बात देखो अपन पढ़ते हैं एवरेज काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, थ्री बाई टू के टी या के थीटा। अब देखो के थीटा एक्चुअली है क्या, एनर्जी तो है ना, इसलिए के थीटा तो ऊर्जा ही है, M one L two T minus का टू है, तो डायरेक्टली इसको काम में लो ना, M one L two T minus का टू अपॉन कितना एल वन, एक पावर इससे उड़ा दो तो हमारे पास कितना M one L one T minus two आ जाएगा, M one L minus T minus two आ जाएगा। तो आपने इसको लिख दिया यहाँ ए से, फिर इस ए को यहाँ रख दो, और पी क्या था बेटा जी, पी प्रेशर था, अपन जानते हैं फोर्स अपॉन एरिया, उससे बनाते हुए आप इसको सॉल्व कर लेंगे, हो जाएगा।
तो इस तरह से आप इसको कर पाएंगे भाई। तो बहुत प्यारे प्रश्न हैं जो अपन यहाँ भी डिस्कस किए हैं, डायमेंशंस वाले क्वेश्चंस जो अपन डिस्कस करें, इसी तरह क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। कर लेंगे, बढ़े आगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला इसमें ये आपका NEET 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसमें आपसे पूछा है यदि बल F वेग V और समय t को मूल मात्रक मान लिया जाए तो द्रव्यमान की विमाएं क्या होगी, वो अपने को बतानी है। तो हमको द्रव्यमान को F, V और T के रूप में एक तरह से बदलना है। तो उसका तरीका क्या होती है कि जिसको भी ज्ञात करना है वो सबसे पहले लिखो ये मास है, तो मास किस किस पे डिपेंड कर रहा है, फोर्स पे, वेलोसिटी, फोर्स पे, वेलोसिटी पे और टाइम पे, जिन पे डिपेंड कर रहा है उसको लिख दो पहले। और उसके बाद F की पावर A मान ली मैंने, B, V की पावर T, B मान ली और T की पावर मैंने C मान ली, A B C, A B और C, ये तीन राशियां मैंने मान ली, A और B और C। अब इन A और B और C के मान अपने को फाइंड करने हैं, फाइंड कर लेंगे तो हमारा प्रश्न वो सॉल्व हो जाएगा। अब देखिए द्रव्यमान है, इसका B में सूत्र क्या है, ये तो मूल राशि है m1, तो क्या लिखो m1 L की पावर जीरो T की पावर जीरो लिख दिया, समानुपाती है। फोर्स अपन जानते हैं m1 L1 T minus का two, m1 L1 T minus का टू, इसकी पावर कितनी मैंने ए कर दी। फिर हमारे पास वेलोसिटी कितना L1 T minus का वन और उसकी पावर कितना बी है, टी समय है तो टी, तो टी की पावर सी मैंने कर दिया। अब क्या करना है, केवल उनकी पावर्स को कंपेयर करना है, तुलना करनी है। ध्यान दो, अब यहाँ देखो मास तो इसमें अकेले में यहाँ अकेला है ना, मास मास को और है ही नहीं यहाँ पर, अकेला मास है, तो मास जब अकेला ही है यहाँ पर, तो देखो मास जब अकेला ही है तो एम वन इंटू ए, तो ए हो गया ना। तो यहाँ इसके मास की पावर को इसके मास की पावर से कंपेयर करना है। यहाँ तो पावर है वन, यहाँ है ए, तो ए इक्वल टू वन, तो हमारे पास ए का मान तो वन आ गया। उसके बाद देखो एल आता है, एल यहाँ पर भी है, एल यहाँ पर भी है, इसकी पावर यानी वन को ए से गुणा किया तो ए आ गया, और वन को बी से गुणा किया तो बी आ गया, तो ए प्लस बी एल की पावर वन। अब जैसे इसका मतलब है क्या, एल की पावर ए गुणा कितना एल की पावर बी है, दोनों के बेस सेम हो तो पावर जुड़ जाती है, तो हम एल की पावर ए प्लस बी लिखेंगे। तो ऐसे तुरंत लिख दो ऐसे, तो A plus B is equal to कितना, अब इसको भी हमको एल की पावर से कंपेयर करना है, तो ए प्लस बी कितना मेरे पास जीरो आ गया, तो A plus B equal to zero कर दिया। अब देखो हम ए जानते हैं तो बी मेरे पास कितना माइनस का ए आ जाएगा, और ए की वैल्यू हम जानते हैं कितनी वन रख दी तो माइनस का वन, ये हमारे पास बी आ गया। तो ए वन हो चुका, बी माइनस का वन हो चुका, सी बचा है, सी किसमें छुपा बैठा है टाइम के अंदर, तो देखो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ टी की पावर माइनस का दो इंटू ए, माइनस का दो ए, ये माइनस का वन इंटू बी, माइनस का बी, ये आपका one into C, one C हो गया, तो माइनस का टू ए माइनस का B plus C is equal to zero. आपको निकालना है इसमें सी, तो ए क्या था मेरे पास, देखो दो इंटू प्लस का वन, फिर बी था माइनस का वन, सी, और इससे सॉल्व करने पे मेरे पास सी कितना वन आ जाएगा। अब देखो ए हमारे पास कितना था, वन था, बी हमारे पास माइनस का वन है, टी मेरे पास कितना है वन, तो one minus one one, one minus one one, तो इसकी वैल्यू हम लोग यहाँ लिखेंगे तो हमारे पास इसका जो फॉर्मूला है वो बन जाएगा। देखो एफ की पावर तो क्या हो गई वन, बी की वी की पावर कितना माइनस का वन, और टी की पावर हो गया only one, F one V minus one T one, तो ये फोर्थ इसका आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उसी प्रकार का है और NEET 2015 में प्रश्न पूछा हुआ है। ये कह रहा है कि यदि ऊर्जा, वेग और समय को मूल राशियां माना जाए तो पृष्ठ तनाव की विमा क्या होगी। तो सबसे पहले अपन निकालते हैं पृष्ठ तनाव होता है क्या, एकांक लंबाई पे लगने वाला बल, तो फोर्स अपॉन लेंथ, तो इसकी डायमेंशन निकाल लेते हैं। तो फोर्स होता है M one L one T minus का वन अपॉन कितना एल वन हो जाएगा, और इससे एल वन से एल वन कट गया तो एम वन एल की power zero T minus one आ जाएगा। उसके बाद देखो पृष्ठ तनाव की डिपेंडेंस किस पे, एनर्जी पे, वेग पे और समय पर है, तीन पे है। तो देखिए अपन वैसे लिखेंगे कि सरफेस टेंशन समानुपाती कितना, ई की पावर ए, वी की पावर बी और टी की पावर सी। तो तुरंत हमको क्या पहले स्टेप में ही काम ऐसे करना चाहिए कि सीधे आपकी डायमेंशन आई कौन से की, सरफेस टेंशन की, M one L zero T minus one. उसके बाद इसकी पावर ए थी तो एनर्जी होता है M one L two T minus का टू की पावर मैंने ए कर दिया। उसके बाद वेग है L one T minus one की पावर मैंने बी कर दी, और फिर तुरंत अपना है टी में, तो टी की पावर कितना मैंने सी कर दिया। टी टाइम है, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद कंपेयर करना है सिर्फ, तो एम तो ओनली यही है, देखो इसकी पावर कितना वन इंटू ए बराबर कितना वन, तो ए बराबर वन, ए का आंसर आ गया। और ए सब में वन है, इसमें है, इसमें सब में है, तो अपने इसमें टिक नहीं कर पाएंगे। अगर अकेला वन वन ई की पावर वन एक में होती तो अपन टिक कर देते। ओके, उसके बाद देखिए फिर अपन आते हैं इसमें एल पे, तो एल यहाँ पर भी है, एल यहाँ पर भी है, तो यहाँ तो two into A, two A, और यहाँ बी, तो two A plus B, two A plus B equal to कितना दो जीरो, जीरो कर दिया। अब two A plus B equal to zero, तो बी, तो टू ए कितना मेरे पास वन था ना, तो ए को मैंने यहाँ रख दिया, two into one plus B, तो two plus B equal to zero, तो बी मेरे पास माइनस का दो आ गया। अब माइनस दो की बात करते हैं तो माइनस दो यहाँ पर भी यहाँ पर भी पंगा हो गया, इसलिए टी निकालना ही पड़ेगा। तो देखिए अब इसमें यहाँ भी टी है, यहाँ पर भी टी है और यहाँ भी टी है, माइनस का टू ए माइनस का बी प्लस सी, माइनस का टू ए माइनस का बी प्लस सी, और ये सब क्या है माइनस का वन, और इससे सॉल्व करने पे सी मेरे पास माइनस का वन आ जाएगा, इसलिए टी हमारे पास है माइनस का वन। तो ये सेकंड इसका आंसर आपका ई वी की पर माइनस का दो, तो वन माइनस का टू और माइनस का वन करने से आपका आंसर है वो आ जाएगा। ओके, अब देखो बहुत ही आसान आपका पोर्शन स्टार्ट हो चुका है, इसको अपन देखें, सिर्फ अपने को देखना ही है। देखो <clears throat> सार्थक अंक निकालने के कुछ रूल्स हैं। तो पहला है इसमें कि सार्थक अंक होते क्या हैं, सार्थक अंक होते क्या हैं। जैसे मान लो अपने पास एक कोई छड़ है, है ना, इसको अपन किसी आ, मिलीमीटर मार्किंग वाली मीटर स्केल से माप रहे हैं, तो उसमें होता है क्या है, जैसे मान लो ये आपका जीरो है, मान लो ये, ये स्केल है, ये जीरो है, यहाँ पे अपन लिखते हैं वन सेंटीमीटर, ये आपका टू सेंटीमीटर, ऐसे थ्री सेंटीमीटर और फोर सेंटीमीटर, मान लो यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है भाई। अब ये जो लेंथ है इसको मेजर करना है, मान लो ये था आपका वन टू थ्री और ये फोर और ये फाइव था। अब आपको ये मालूम है कि ये एक सेंटीमीटर, इसको भी अपन दस घनों में तोड़ते हैं, तो मैं यहाँ ऐसे करता हूँ, इसको थोड़ा ब्रेक करता हूँ, मान लो ये one two three four five six seven eight nine और ये टेन, इस तरह से इसको मैं डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूँ। अब one two three four five six, अब ये सिक्स और सेवन के बीच में लंबाई है। अब ये तो निश्चित है कि मेरे पास जो यहाँ कितना है, ये मैं इसको लिखता हूँ फोर पॉइंट, ये हो गया तो one two three four five six point six ये सेंटीमीटर हो गया। पर इसके बाद ये सिक्स से कुछ ज्यादा है, सेवन से कुछ कम है, पर जो अब अगला डिजिट हम लोग यूज करेंगे वो फिक्स नहीं है, वो अनसर्टेन है। तो यहाँ देखिएगा कि जैसे ये मैं लिखता हूँ इसको 4.6 और मैं यहाँ पे आगे जो वैल्यू लिखता हूँ टू या मैं इसको थ्री लिखूं, कुछ भी लिखूं, यहाँ जो टू थ्री अपन यहाँ यूज करते हैं वो आपका अनसर्टेन वैल्यू है। तो ध्यान दें फोर और टू, फोर और सिक्स तो कैसे आपके सर्टेन वैल्यू है, ये निश्चित वैल्यू है, परंतु आगे जो अपन यूज करते हैं वो आपका अनसर्टेन है। तो देखिएगा किसी भी मापन में ये दो तो हो गया आपके निश्चित अंक हो गए, विश्वसनीय अंक हो गए, सर्टेन हो गए, एक हो गया आपका अंतिम अनसर्टेन। तो पहले वाले सारे के सारे सर्टेन यानी विश्वसनीय और एक अंतिम अनसर्टेन, इन सबको मिलाकर के जो संख्या बनती है उसको हम कहते हैं कुल सार्थक अंकों की संख्या। तो देखो अंकों की कुल संख्या हमारे पास है विश्वसनीय अंक प्लस कौन सा अंतिम अनिश्चित अंक, ये आपका तरीका होता है। कैसे ज्ञात करते हैं उसके रूल्स हैं वो भी अपन अपन देखते हैं। देखो तो अब हम डिस्कस करते हैं कि कौन कौन से इसके रूल्स हैं जिनकी सहायता से हम सार्थक अंक उनको कैलकुलेट करते हैं। तो देखिएगा पहला है कि सभी अशून्य अंक सार्थक होते हैं। अशून्य मतलब जीरो के अलावा वन टू थ्री से लेकर नाइन तक के। जैसे इसमें सारे अशून्य अंक हैं तो एक दो तीन चार, चार इसमें सार्थक अंक हो जाएंगे, इसमें तीन हो जाएंगे, इसमें कितने दो हो जाएंगे। संख्याओं में बात करते हैं, संख्या है, ये संख्या है, देखो यहाँ कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, अभी अपन उसके रूल की बात कर रहे भी नहीं है, पर यहाँ भी बड़ी इंपॉर्टेंट वैल्यू है कि यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं है, ओनली तो संख्या है, दो संख्या है। <clears throat> नेक्स्ट देखो, दो अशून्य अंकों के बीच स्थित शून्य सार्थक अंक होते हैं। दो हमारे पास अशून्य अंक, जैसे मान लो पांच और तीन अशून्य अंक है, इनके बीच में आपका जीरो है, वो सार्थक अंकों में गिना जाएगा। मजबूरी में है, गिनना पड़ेगा, क्या करें, फंस गया ये, फंस गया वो बस। तो फाइव सिक्स जीरो, इसमें कितने हैं तीन, यहाँ पे चार हो चुके हैं, यहाँ कितने बेटा देखो ये दो और तीन कैसे आपके हैं, ये है अशून्य अंक, बीच में जीरो आ गए तो सार्थक अंक काउंट होंगे, इसलिए तीन चार और पांच आपके आ जाएंगे। इसी प्रकार देखिएगा नेक्स्ट, जो क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन मान लीजिए या इसके रूल मान लीजिए। तो अगला है किसी संख्या में प्रथम अशून्य अंक, देखो इस संख्या में ये पहला अशून्य अंक है और ये है अंतिम अशून्य अंक। तो कह रहा है प्रथम अशून्य अंक के पहले, यानी इसके पहले जो जीरो होते हैं उनको सार्थक अंकों में नहीं गिना जाता है। इसलिए यहां कितने हैं? ओनली थ्री, यहां कितने हैं? ओनली दो, इसमें कितने हो जाएंगे आपके? तीन हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> फिर देखिए दशमलव बिंदु वाली संख्या में अंतिम अशून्य अंक के बाद के शून्य सार्थक अंक होते हैं। हमने कहा था ये पहला अशून्य अंक है, ये आपका अंतिम अशून्य अंक है। इस अंतिम अशून्य अंक के बाद के जीरो जो होते हैं वो मापन से प्राप्त होते हैं और उनको हम सार्थक अंकों में काउंट करते हैं। तो देखिए यहाँ कितने चार हो जाएंगे, यहाँ कितने पांच, यहाँ कितने हो जाएंगे, टोटल चार सिग्निफिकेंट फिगर आपके बन जाएंगे। इसी प्रकार देखिए आप नेक्स्ट में, तो नेक्स्ट में भी थोड़े से अलग रूल यहाँ पे आ जाएंगे। तो देखें इसमें दशमलव बिंदु रहित संख्या में अंतिम अशून्य अंक के बाद के शून्य सार्थक अंक नहीं होते हैं, केवल सिंपल संख्याएं हैं। पर यहाँ थोड़ी सी एक बात अलग है, जैसे देखो यहाँ एक बात लिखी है, unless specified by a least count, unless specified by a least count, यदि उसको लिस्ट काउंट से स्पेसिफाई कर रखा हो, ये मापन से प्राप्त मान है, ये सिंपल संख्या है, सिंपल संख्या है कोई 500, 1200, तो ऐसी संख्या में, और संख्या बारे में कुछ लिखा नहीं, क्या संख्या है, सिंपल संख्या है। ये लिखा होता है कि 500 व्यक्ति, तो 500 अमरूद, 500 केले, तो वहां हम लोग क्या कहते हैं कि वहां तो फिक्स होता। भी हम ये कहते हैं कि देखो एक्चुअली जो सार्थक अंक है उसमें होता क्या है, हम लोग कोई संख्या लिखते हैं, उसकी क्या सार्थकता है, किसी मापन से प्राप्त मान में जितनी सार्थकता होती है, जितना उसका सिग्निफिकेंस है, उतने उसमें सार्थक अंकों की संख्या ज्यादा होती है। यथार्थ मान जो होते हैं आपके, दो शब्द आते हैं, एक आता है परिशुद्ध मान, एक होता है यथार्थ मान। तो यथार्थ मान तो कितना वास्तविक मान के करीब है, और परिशुद्ध मान जो होता है उसको अपन कहते हैं कि वो हमने कितनी, किस हद तक उसको मापा है, किस हद तक हमने उसको प्रयास किया है सही मापने का। हो सकता है मापने के अंदर उपकरण आपका गलत रहा होगा तो मापने में कोई त्रुटि आ गई होगी। तो जितनी अधिक संख्या में सार्थक अंक होते हैं वो मापन उतना ही परिशुद्ध होता है। तो ये बात आपकी अलग आती है। तो यहाँ 501 सिंपल संख्या है, कुछ लिखा नहीं कि मापन से प्राप्त हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में इन जीरो को अपन काउंट नहीं करेंगे तो एक आ जाएगा। 1200 में अंतिम दो है वो काउंट नहीं होंगे इसलिए दो आ जाएगा। पर यहाँ देखो 300 प्लस माइनस एक, ये त्रुटि है, इसका एरर है ये।
तो हम इसमें 300 प्लस एक या तीन दो सौ निन्यानवे करेंगे तो अंतिम अंक जो है वो अब निश्चित नहीं है, अनिश्चित है। निश्चित है क्या? नहीं है। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, अब इसमें आपको मजबूरी में कितने सार्थक अंक लेने पड़ेंगे, तीन लेने पड़ेंगे। ओके, फिर अगला, जब किसी संख्या को चरघातांकी रूप में प्रदर्शित किया जाता है, घात के रूप में उसको लिखते हैं, पावर के रूप में लिखते हैं, घातांक के रूप में लिखते हैं, तब उस संख्या का सार्थक अंकों की संख्या पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जो घात होती है उसको अपन सार्थक अंकों में शामिल नहीं करते हैं। पावर के रूप में अपन उसको लिखते हैं, घातांक के रूप में लिखते हैं, तो उसका घात है वो सार्थक अंकों में काउंट नहीं होता है। जैसे ये नंबर है, यहाँ ये काउंट नहीं होगा आपका, तो ओनली इसकी संख्याएं काउंट होती हैं, तो तीन आपका हो जाएगा। इसमें कितने, इसमें तीन आपके हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़े आगे, नेक्स्ट देखो, निश्चित अंक जो किसी संख्या को दर्शाते हैं, किसी गणना का परिमाण, गणना का परिमाण हो, गणना मतलब कोई संख्या अपन काउंटिंग करते हैं, गणना एक तो होती है कैलकुलेशन, वो अलग होती है, संख्या अपन काउंट करते हैं। मान लो मेरे पास ये दो पेन है तो फिक्स है, दो पेन दो ही हैं, ना कम ना ज्यादा, ये फिक्स है। और इसमें मापन में शुद्धता कितनी, सौ परसेंट है। अब सौ परसेंट है तो इसमें सार्थक अंकों की संख्या अधिकतम होनी चाहिए। हम कह रहे हैं जितनी अधिक संख्या में सार्थक अंक होते हैं उतना ही मापन आपका परिशुद्ध होता है। तो यहां ये 50 स्टूडेंट आपने काउंट किए, तो काउंटिंग से जो प्राप्त मान है 50 स्टूडेंट, इसमें शुद्धता कैसी, 100% शुद्धता है। इसलिए यहां पर जो सार्थक अंक है उनकी संख्या अधिकतम है, जो कितनी है, मैक्सिमम कितनी पॉसिबल है, अनंत पॉसिबल है। शुद्ध कितना है, 100%। कितने सिग्निफिकेंट फिगर है, इनफाइनाइट है। एक घंटा समय माप लिया आपने, वन आवर है, फिक्स है। गणना से दो दर्जन चौबीस सौ ट्वेंटी फोर हो गए, फिक्स है। ऐसे अपन कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब एक एग्जाम्पल है कि संख्या हो दिस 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 और दिस में कितने सार्थक अंक है आपको ज्ञात करने हैं। तो फर्स्ट है, यहाँ देखो ये सारे अशून्य हैं, बीच में जीरो है तो पांच हो जाएंगे। यहाँ ये पहला अशून्य अंक है, उसके पहले के जीरो काउंट नहीं है तो ओनली वन हो जाएगा, और यहाँ दो तो पांच एक दो, इसका आंसर आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ओके नेक्स्ट देखो, अगला है मापन में पूर्णांकन कैसे करते हैं, राउंडिंग ऑफ कैसे करते हैं। यहाँ सिंपल सिंपल इसके रूल है। तो यहाँ देखो पहला रूल क्या है, जैसे इसमें दो अंकों तक पूर्णांकित करना है तो इसको पूर्णांकित करना है, तो जिसको पूर्णांकित करते हैं उसके बाद का अंक अपन देखते हैं। तो बाद का अंक यदि पांच से छोटा है, बाद का अंक पांच छोटा है तो पूर्णांकित की जाने वाली जो वैल्यू है या जो अंक है वो अपरिवर्तित रहता है, इसलिए इसको अपन हटा देते हैं, तो आपका आंसर सिर्फ और सिर्फ सात पॉइंट आठ रह जाएगा। इसी प्रकार देखो यहाँ इसको यहाँ तक राउंड ऑफ करना है, तो इसके बाद संख्या कौन सी है, चार, पांच छोटी है, तो जिसको राउंड ऑफ करते हैं उसकी बाद की संख्या पांच से छोटी है तो आप उसको छोड़ दो, पांच छोटी तो छोड़ दो, बड़ी है तो जिसको राउंड ऑफ कर रहे हैं उसको उसमें एक जोड़ दो। ध्यान दो, जिसको राउंड ऑफ करते हैं उसके बाद संख्या एक से छोटी है तो छोड़ दो और बड़ी है तो एक बढ़ा दो, बस ऐसे करना होता है। तो यहां देखो, इसको मुझे तीन अंकों तक पूर्णांकित करना है। मुझे देखो ये वन टू थ्री, ये थर्ड वाला, इसको पूर्णांकित करना है। इसके बाद में कौन है, देखो छह, छह तो पांच से बड़ा है ना, इसलिए सात में अपन एक जोड़ देंगे तो छह पॉइंट आठ आठ इसका आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार तो यहाँ वाले में इसको भी सेवन वाले को यानी थर्ड वाले को हमें राउंड ऑफ करना है। यहाँ से स्टार्ट करते हुए यहाँ से सिग्निफिकेंट है नंबर स्टार्ट होते हैं, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। उसके बाद कौन सा है, आठ, पांच से बड़ा है तो एक जोड़ दो, ये आपका बारह पॉइंट आठ आंसर आ जाएगा। फिर देखो <clears throat> अगला है, अगला है सिंपल और है कि जैसे मैंने कहा कि जिसको अपन पूर्णांकित करते हैं उसके बाद में पांच से बड़ा आ गया तो बढ़ा दिया, पांच छोटा है तो उसको अपने छोड़ दिया। आपका जिस अंक को पूर्णांकित कर रहा था वो आपका वैसा वैसा बना रहा, परंतु अगर जिसको पूर्णांकित करते हैं यदि उसके बाद में पांच आ जाए, जिसको पूर्णांकित करते हैं उसके बाद में पांच आ जाए, अब क्या करें, बढ़ाएं घटाएं, तो उसके उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम देखते हैं पहले कि उसके आगे क्या है, आगे है क्या, आगे संख्या जो क्या है वो अशून्य अंक है कि शून्य है, ये पहले काम देखना है। देखो जिसको पूर्णांकित करते हैं उसके बाद पांच आ गया, पांच से बड़ा था बढ़ा दिया, छोटा था अपन ने उसको छोड़ दिया, परंतु पांच आ गया तो अब क्या करें, तो उसके लिए फिर देखना कि उसके बाद क्या, जिसको पूर्णांकित किया उसके बाद पांच आ गया तो पांच के बाद देखो उसके बाद क्या, तो उसके बाद दो संभावनाएं हैं, या तो शून्य या अशून्य। यदि अशून्य एक दो तीन चार पांच नौ तक कुछ भी है, यदि अशून्य का अंक आता है जिसको पूर्णांकित करते हो उसको आप एक से बढ़ा दीजिएगा, जिसको पूर्णांकित करते हैं उसको एक से बढ़ा देंगे। यानी कहने का मतलब है कि ये एक तरह से पॉइंट है ना थ्री, ये पांच एक है, पांच से कुछ बड़ा ही है तो आप उसको बढ़ा देंगे तो इसका आंसर दो पॉइंट चार आ जाएगा, दो पॉइंट चार। परंतु देखो यहाँ ये अगला देखो, यहाँ ये सेवन को अपन राउंड ऑफ कर रहे हैं, पांच आ गया, पांच के बाद क्या से अशून्य अंक है, तो जिसको पूर्णांकित करते हैं उसके बाद में पांच आ जाए तो उसके बाद का अंक देख लीजिएगा, और बाद का अंक देखने के देखने में यदि वो जीरो के अलावा है, कुछ भी है, वन है, टू है, नो है, कुछ भी है, तो आप जिसको पूर्णांकित करते हैं उसमें एक बढ़ा देंगे तो छह पॉइंट आठ इसका आंसर भी आ जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा नेक्स्ट देखो, तो नेक्स्ट रूल हमारा है कि यदि इसमें आते हैं एग्जाम्पल में डायरेक्ट। अब देखो यदि पांच जिसको पूर्णांकित किया उसके बाद पांच आया, पांच से बढ़ाया बढ़ा दिया, छोटाया छोड़ दिया उसको। अब पांच के बाद में जीरो नॉन जीरो आया तो फिर अपन ने क्या उसको एक से बड़ा माना, पांच से बड़ा माना, और जिसको पूर्णांकित किया उसमें से एक जोड़ दिया, पर शून्य आ गया तो क्या करना है, उसमें फिर आपके दो रूल हैं। देखो मेन चीज यही है कि जैसे मान लो ये कोई बारह था, बारह पॉइंट मेरे पास छः पाँच, ये छः पॉइंट तीन जीरो ऐसी कोई संख्या थी, मुझे इसको पूर्णांकित करना था, तो मैंने क्या करना है, मुझे इसके बाद की संख्या देखनी होती है पांच।
पांच आने पर लफड़ा। उसके बाद देखते हैं ये संख्या, अब ये संख्या जीरो है कि नॉन जीरो देखनी है। अभी कितना नॉन जीरो है, तो आपने क्या करना है, छह में बढ़ा दो, उड़ा दो इसको, तो सात हो जाएगा। परंतु मान लो ये जीरो हो जाए, ये क्या हो जाए, जीरो हो जाए, दोनों जीरो हो गए। अब राउंड ऑफ करना है, जीरो होने पर क्या करना है कि जिसको अपन पूर्णांकित कर रहे थे वो खुद कौन है, वो सम है कि असम है, यानी विषम है, सम है या असम है। जिसको पूर्णांकित करते हैं उसके बाद पांच आ गया, फिर जीरो आ गया, तो फिर रूल ये है कि जिसको अपन राउंड ऑफ करने जा रहे थे वो खुद कैसा है, वो सम है, तो सम से समान रहेगा, यानी जैसा है वैसा वैसा रह जाएगा। और विषम है तो उसको विपरीत कर दो, यानी उसको एक बढ़ा दो, उसमें उसको विषम से सम कर दो। सम करने के लिए आपको एक बढ़ाना है, तो अगर सम संख्या, सॉरी अगर सम संख्या है तो उसको वैसे के बाद सम को समान, सम को तो सम सम से सम से समान कर दो, उसको तो वैसे रहने देना। विषम है उसको विपरीत कर दो, यानी एक बढ़ा करके उसको सम कर दो, यानी आंसर में आपका सम ही छोड़ना है। ओके, अब देखिए रोल, यहाँ हमने इस सेवन तक, तो सेकंड तक अपन राउंड ऑफ कर रहे हैं, तो सेकंड तक राउंड ऑफ कर रहे हैं, उसके बाद पांच के बाद जीरो आ गया, ये संख्या कौन सी विषम संख्या है, एक बढ़ा दो, सात से आठ हो जाएगा, तो तीन पॉइंट आठ हो गया। यहाँ देखिएगा ये वन है, वन को अपन पूर्णांकित करेंगे तो पांच के बाद जीरो आ गया, ये विषम संख्या एक जोड़ दो, दो हो गया। यहाँ देखिए इसमें ये दो था, मुझे इसको पूर्णांकित करना है, पांच है, जीरो आ गया, ये सम संख्या है, सम की सम रहेगी, दो दो रहेगा, यहाँ छह का छह बना रहेगा, आपका आंसर इस रूप में आ जाएगा। ठीक है, तो ऐसे हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट है, अब कोई इश्यू है नहीं, सिंपल आपको रूल लगाने हैं। ये कह रहा है चार सार्थक अंकों तक पूर्णांकित कीजिए, तो देखो ये वन टू थ्री फोर, ये फोर है, उसके बाद है टू, पांच से छोटी संख्या छोड़ दो, उड़ाओ उसको, आंसर आपका चौबीस पॉइंट पांच सात आ जाएगा। यहाँ पर चार तक वन टू थ्री फोर, यहाँ तक राउंड ऑफ करना है। इसके बाद पांच है, पांच के बाद देखो शून्य है कि अशून्य, अशून्य है, जिसको पूर्णांकित करते हैं उसको बढ़ा देंगे, तो चार पॉइंट दो तीन चार को एक बढ़ा दो, तो चार पॉइंट दो तीन पांच इसका आंसर। पावर है वो काउंट होती नहीं है, इस तो टेन की पावर सिक्स आप लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ओके नेक्स्ट देखो, दिए गए मानों को सीजीएस में कन्वर्ट कीजिए। तो देखो यहाँ ये मीटर में है ना, तो पावर का तो इश्यू होता ही नहीं है। बस जब भी आप मात्रक पद्धति बदलते हैं तो बदलने पर सिग्निफिकेंट फिगर उनकी टोटल संख्या में कोई बदलाव नहीं आना चाहिए। तो माइनस का दो था भाई, अब इसको मैं यहाँ गुणा करता हूँ मीटर से, तो सौ सेंटीमीटर, ये इससे खत्म हो गया, तो आप इसको ओनली 4.5 ही लिख पाओगे, इतना सेंटीमीटर। ये 2400 केजी है, 2400 केजी है, तो आप इसको चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो, दो पॉइंट चार जीरो जीरो इंटू दस की पावर तीन के जी भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जितने सार्थक अंक है इसमें इतने ही हैं।
जैसे अपन एक पद से दूसरे बदलते हैं, सार्थक अंकों की संख्या में कोई बदलाव नहीं होना चाहिए। अब केजी को बदलना ग्राम में, तो 10 की पावर 3 और आ गई, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, दो पॉइंट चार जीरो जीरो इंटू दस की पावर तीन, पहले से तीन और आ गई, दस की पावर छह ग्राम आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बदल लिया अपन इसको सीजीएस में। पर बदलने के बाद भी आप ध्यान रखें कि इसको अपन 2.4 नहीं कर पाएंगे, इसको अपन 2.40 नहीं कर पाएंगे। ये मात्र के साथ राशियां हैं, मापन से प्राप्त मान है और इनमें सार्थक अंकों की संख्या बदलनी नहीं चाहिए। ये पूछे इसमें कितने कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं, चार है, जब बदलोगे तो चार ही रहने चाहिए। ठीक है भाई, कर लेंगे, बढ़े आगे। ओके ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप, तो उसमें है सिग्निफिकेंट फिगर है, उनकी कैलकुलेशन अपन कैसे करते हैं। तो देखिए इसमें रूल आपके दो रूल हैं। अगर आपको जोड़ और बाकी जोड़ और घटाना है तो उसमें क्या करते हैं हम लोग, जिन संख्याओं को अपन जोड़ते अथवा घटाते हैं उसमें डेसिमल पॉइंट के बाद डेसिमल पॉइंट के बाद कितने न्यूनतम अंक है उतने ही प्राप्त रिजल्ट में डेसिमल पॉइंट के बाद अंक होने चाहिए। जैसे इसमें कितना एक है, यहाँ दो है, यहाँ कितने तीन है, तो कम से कम कितना एक है, तो जो रिजल्ट आपको मिला ना उसमें पॉइंट के बाद एक ही अंक होना चाहिए। आपने इन संख्या जोड़ा, हमारे पास ये परिणाम आ गया, जिसमें जो आपका दो पॉइंट के बाद एक अंक है इस तक पूर्णांकित करना है। अब इस तक पूर्णांकित करना, इसके बाद में है क्या, दो, पांच से छोटा है तो छोड़ दो, छोड़ दिया तो आपका आंसर छत्तीस पॉइंट सात आ गया। उसी प्रकार देखो नेक्स्ट वाला, यहाँ इन सबको जोड़ना है, हमने इनको जोड़ दिया, जोड़ने से मेरे पास ये संख्या आ गई। ये संख्या आने के बाद देखिए आप कि यहाँ इसके पॉइंट के बाद कितने चार है, यहाँ कितने आपके पास तीन है, यहाँ कितने दो, तो कम से कम कितने दो है, दो तक आपको पूर्णांकित करना है। तो पॉइंट चार और सात ये सेकंड अंक है, इसके बाद में कितना तीन, पांच छोटा है, ड्रॉप कर दो, इसको हटा दो, हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा थ्री पॉइंट फोर सेवन। ओके, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट में भी आपको इस तरह से देखना है। यहाँ पे है sixty two point eight three one, ये है ट्वेंटी फोर, इसको घटाना है, घटाने से मेरे पास ये संख्या आ गई। अब देखो इसमें कितना, जिसको अपन घटा रहे हैं इसमें पॉइंट के बाद थ्री है, यहाँ कितने मेरे पास फोर है, ये है कम से कम, तो पॉइंट के बाद तीन अंक तक आपको पूर्णांकित करना है, वन तक आपको राउंड ऑफ करना है। वन के बाद कौन सा एट, पांच से बड़ी संख्या है, जिसको राउंड ऑफ करते हैं उसमें एक अपन बढ़ा देंगे तो एक से आपका हो जाएगा दो, तो थ्री पॉइंट टू एट टू इसका आंसर है वो बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो, अब आपकी रूल है किसके गुणा भाग के हैं। गुणा भाग में क्या करते हैं, वहां तो पॉइंट के बाद संख्या न्यूनतम कितनी थी उतनी उत्तर में आनी चाहिए, इसमें क्या पूरी संख्या में न्यूनतम सार्थक अंक कितने हैं उतने ही रिजल्ट में आने चाहिए। जैसे इसमें कितने हैं पांच, यहाँ कितने दो हैं, तो उत्तर में दो ही आने चाहिए, तो दो मतलब ये आपने गुणा करने पे संख्या आ गई, इसमें दो, तो फर्स्ट ये सेकंड यहां तक पूर्णांकित करना है। इसके बाद में क्या देखो छह है, छह पांच से बड़ा है, जिसको पूर्णांकित करते हैं उसमें अपन एक जोड़ देंगे तो दो से तीन हो गया, तैतीस का आंसर आ गया। यहाँ देखिए इनको गुणा कर रहे हैं, इसमें तीन है, यहाँ कितने हैं आपके पास पांच है, इसमें तीन आपका न्यूनतम है, तो न्यूनतम आंसर इसमें तीन ही होने चाहिए। तो रिजल्ट हमारे पास है इसमें, यहाँ देखो ये संख्या ना इसमें आठ, तो इसमें थर्ड आपका आठ है, इसको पूर्णांकित करना। उसके बाद में क्या चार है, पांच से छोटा अंक है, छोड़ दो, हटाओ इस सबको, हमारे पास आंसर कितना 66.8 आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार भाग देने की प्रक्रिया में यहाँ इसमें कितने हैं दो सार्थक अंक है, इसमें कितने हमारे पास है तीन है, तो भाग देने पे मेरे पास संख्या आ गई। संख्या के बाद देखो दो ही पूर्ण संख्या में सार्थक अंक होने चाहिए। यहाँ देखो पहला शून्य के पहले का जीरो शामिल होता नहीं है, तो यहाँ तक आपको राउंड ऑफ करना। उसके बाद में है वन, तो वन तो पांच छोटा है, सबको हटा दो, ड्रॉप कर दो इन सबको, ड्रॉप करते ही पॉइंट टू वन इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखो, अब इसमें सिंपल से क्वेश्चन है कि किसी वस्तु का द्रव्यमान इतना है और इसका आयतन इतना है तो इसका घनत्व कितना होगा। तो अगर हम इसमें 5.74 में भाग देंगे 1.2 का, तो भाग देने पे हमारे पास संख्या जो आएगी वो आपको मिलेगी 4.7833, ये संख्या आएगी। अब देखो भाग दे रहे हैं तो इसमें कितने सार्थक अंक है हमारे पास तीन, इसमें कितने हैं दो। तो भाग देने की प्रक्रिया में जिनको अपन भाग दे रहे हैं वो संख्या हमारे पास है, यहाँ दो सार्थक अंक, यहाँ तीन है, न्यूनतम कितने दो आ गए, तो दो तक ही आना चाहिए। इसका मतलब सेकंड को राउंड ऑफ करना है, जिसको राउंड ऑफ करना उसके बाद में कितना आठ, पांच से बड़ा है, तो जिसको राउंड ऑफ करते हैं उसमें एक बढ़ा देंगे तो आपका आंसर कितना 4.8 आ जाएगा। ठीक है भाई। नेक्स्ट देखो, <clears throat> यहाँ हमारे पास है कि त्रुटि, वास्तविक मान तथा प्रायोगिक मान का यह अंतर ही मापन त्रुटि। त्रुटि है क्या, त्रुटि है क्या भाई? त्रुटि सिंपल है कि जो वास्तविक मान है और जो आपके मापित मान है उनका अंतर है वो त्रुटि कहलाता है। ओके, अब त्रुटियों के प्रकार है तो नियमित त्रुटियां होती हैं, जो शून्य त्रुटि होती है, इसकी चर्चा अपन सिंपल है, कोई खास है नहीं इसमें। तो अब देखिए इसमें क्या करना हम लोगों को कि ये त्रुटियां अज्ञात कारणों से, जो यादृच्छिक त्रुटि होती हैं, रैंडम एरर्स होती हैं, इनके कारण ज्ञात नहीं होते हैं। इन त्रुटियों को कभी कभी संभावित त्रुटियां भी कहते हैं, ये आपको याद रखना है सिंपल। अब देखो <clears throat> हम किसी राशि का वास्तविक मान कैसे निकालेंगे, तो हमें एक राशि के अनेक मापित मान दिए जाएंगे। तो A1 राशि का मापित मान है, A2 उसी का दूसरी बार मापा उसका मापित मान है, ऐसे अपने मान लो n बार मापित मान करे, 10 बार 20 बार, तो सभी जो मापित मान है उन सबको अपने जोड़ा और उसमें कितनी बार मापन किया था उसका भाग दे दिया, और इससे मेरे पास एक एवरेज मान आ गया। उस एवरेज मान को ही हम उस राशि का वास्तविक मान मान लेंगे। मानने के पश्चात हम निकालते हैं निरपेक्ष त्रुटि। ये है क्या, डेल्टा ए। निरपेक्ष त्रुटि का फॉर्मूला अब है क्या, पहले मापन में कितना निरपेक्ष है, दूसरे में कितना निरपेक्ष है, तीसरे में कितना निरपेक्ष है, सभी अपने अपने माप, अपने अपने मापनों के, पहले के, दूसरे के, तीसरे के, सबके हम क्या निकाल लेंगे, निरपेक्ष त्रुटि निकालेंगे। वो निरपेक्ष त्रुटि है क्या? ये है पहला मापन माइनस वास्तविक मापन, मापित मान माइनस आपका वास्तविक मान, जो अपने ए मीन निकाला है, यानी A one minus A mean, A two minus A mean, A three minus A mean, और उन सबका मोड मापांक, मापांक हमेशा प्लस का होता है, इसलिए ये सब मान हमारे पास आएंगे, इनके मान होते प्लस माइनस आ जाएंगे, परंतु मोड अपन ले लेंगे, सबके सब प्लस आ जाएंगे, उन सबको फिर हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो देखो <clears throat> ये मेरे पास डेल्टा ए एन तक आ गया। फिर है माध्य निरपेक्ष त्रुटि, जो निरपेक्ष त्रुटियां आई थी उन सबके प्लस मान लेकर के उनको जोड़ देंगे और कितनी बार अपने मापन लिए थे उनका भाग दे देंगे, तो हमारे पास सीधे माध्य निरपेक्ष त्रुटि आ जाएगी। माध्य निरपेक्ष त्रुटि आने के पश्चात आपको निकालना होता है सापेक्ष त्रुटि या भिन्नात्मक त्रुटि। तो कुछ नहीं, इसमें मीन एब्सोल्यूट एरर होती है, उसमें मीन का अपन भाग दे देंगे, तो डेल्टा ए जो बार अपन ने ज्ञात किया है, कौन सा देखो ये जो मान मेरे पास था ये ये डेल्टा ए बार है, इन सब का जोड़ बटा एन, तो ये जो हमारे पास मान आया था उसको अपन यहाँ पर लिख देंगे अपॉन ए मीन, जो पहले हमने ज्ञात किया था उससे भाग दे देंगे, तो ये हमारे पास सापेक्ष त्रुटि या बिना त्रुटि आ जाएगी। परसेंटेज एरर निकालनी है तो सौ से अपन गुणा भी कर देंगे। अल्पतमांक त्रुटि उपकरण की विभेदन संबंध होती है, सिंपल, उसमें कोई दिक्कत है नहीं। उसके बाद देखो ये है त्रुटियों का संयोजन, यहां से कुछ चीजें अपने को काम में लेनी है, क्वेश्चंस अपने को करने होते हैं। मान लो ए और बी दो राशियां हैं, उनको अपन घटाते हैं अथवा जोड़ते हैं। तो जब भी घटाने की और जोड़ने की, तो दो बिल्कुल बहुत ही कॉन्सेप्चुअल केस अपन यहाँ लिए हैं। जब भी जोड़ अथवा घटाएंगे अपन, तो या तो ए प्लस बी होगा या ए माइनस बी होगा। ए और बी के मान आपको दिए जाएंगे, कैसे दिए जाएंगे? तो ए का मान ऐसे दे रखा होगा कि दो प्लस माइनस मान लो लिख दिया पॉइंट पांच, बी लिख दिया मान लो छह प्लस माइनस कर दिया मान लो पॉइंट तीन, ऐसे मान दे दिए। मान लो ये कोई सेंटीमीटर है, ये मान लो मेरे पास कोई सेंटीमीटर है, क्योंकि अपन जोड़ते घटाते हैं वो समान समान राशि को अपन जोड़ते अथवा घटाते हैं। मेरे पास ए और बी दो मान आ गए, अब मुझे जोड़ना अथवा घटाना है, तो सबसे पहले देखो हमारे हमारे पास है क्या, एक तो हमेशा हम लोगों को डेल्टा एक्स निकालना पड़ता है मैक्सिमम, तो मैक्सिमम हमारे हमारे पास कितना, ए की त्रुटि और बी त्रुटि का जो है ना, जैसे यहाँ देखो, यदि मुझे यहाँ पे डेल्टा, जैसे मैं ऐसे कहता हूँ कि एक्स मेरे पास क्या है, ए प्लस बी है, तो आपको निकालना है डेल्टा एक्स, यानी ए प्लस बी में अधिकतम निरपेक्ष त्रुटि कितनी है वो आपको निकालना, डेल्टा एक्स मैक्सिमम कितना है, ए की त्रुटि कितनी पॉइंट पांच, बी की त्रुटि कितनी पॉइंट तीन, उनको केवल जोड़ना है, तो प्लस माइनस इन दोनों को आप जोड़ दो। अब यहां देखने वाली बात यह है कि अगर x निकालना है, यदि आपको x निकालना है तो a plus B यानी छह और दो आठ हो गया। यदि मान लो मुझे b माइनस ए ज्ञात करना है, यहां मुझे b माइनस ए ज्ञात करना तो मैं छह माइनस दो कर दूंगा, यानी देखो यदि मैं x डैश को ऐसे लिखता हूं b माइनस का a है, और ये तो है मेरे पास x a plus B, यहाँ मेरे पास x डैश है b माइनस ए, मुझे इसमें त्रुटि निकालनी है, तो इसमें x में डेल्टा x मैक्सिमम कितनी आएगी, a की त्रुटि b की त्रुटि का केवल जोड़। तो आपने पॉइंट पांच और पॉइंट तीन को जोड़ा तो पॉइंट आठ, ये आपका प्लस माइनस पॉइंट आठ सेंटीमीटर आ गया। इसी प्रकार अगर x डैश मेरे पास है b माइनस ए, तो इसमें भी आपको उतनी ही अधिकतम निरपेक्ष त्रुटि लेनी है, क्योंकि जोड़ने घटाने की प्रक्रिया में फिक्स रहता है, उसमें कोई अलग नहीं आता है, तो इसलिए इसको अपन कर जाएंगे। अब यहां देखो आपको निकालना है परसेंटेज एरर, भिन्नात्मक त्रुटि निकालनी है, तो ए और बी के मान से अपन ने गणना कर ली, पहले एक्स निकाल लो फिर डेल्टा एक्स निकाल लो, है ना। फिर आपको डेल्टा एक्स अपॉन एक्स निकालना है तो भाग दे दो उसका। यदि आपको डेल्टा एक्स ही निकालनी है तो एक्स से गुणा कर दो, ये आपको काम करना पड़ेगा। यदि गुणा के रूप में है तो x equal to A into B आएगा। सबसे पहले आपको निकालनी है इसमें भिन्नात्मक त्रुटि, तो x को बदल दो आप परसेंटेज एरर में, इसकी पावर कितनी वन, इसकी पावर कितनी वन, इसकी पावर कितनी वन, तो सिंपल पावर को आगे लाते ला करके उसको डेल्टा अपॉन इनिशियल में बदल लो, तो यहाँ one into delta x upon x, यहाँ one delta A upon A, यहाँ one delta B upon B, ऐसे कर लिया। अब जो मेरे पास मान थे, यहाँ देखो ए का मान ये था, बी का मान ये। यदि आपको डेल्टा ए अपॉन आपको एक्स चाहिए तो एक्स तो ए इंटू बी है। तो देखो इसमें अब आपको क्वेश्चन जो आएगा ना, क्वेश्चन में आपको लिखा आएगा ऐसे कि x is equal to A upon B, इसको सॉल्व करना है या हमको ए इंटू बी करना है। तो इसमें सबसे पहले आपको x निकाल लेना है ना। x कैसे निकालोगे, तो a अपॉन बी दे रखा है ना, तो a अपॉन बी दो बटा छह अपन ने a बटा तीन कर लिया, मेरे पास ये मान आ गया। a इंटू बी करना है तो छह इंटू दो मेरे पास बारह आ गया। तो सबसे पहले आप x का मान निकालो, जो भी है गुणा के रूप में भाग के रूप में याद कर लिया। अब डेल्टा x निकालनी है ना, तो जो x हमारे पास है a इंटू बी उसको यहाँ रख दो, डेल्टा ए अपॉन ए यानी पॉइंट पांच अपॉन दो, और डेल्टा बी अपॉन बी कितना पॉइंट तीन अपॉन छह, ये मान रख दिए और हमारे पास आंसर आ गया। अब देखो यदि आपसे पूछा है परसेंटेज एरर, तो जो मान यहाँ आया उसको सौ से गुणा कर दो। यदि आपसे पूछे ओनली निरपेक्ष त्रुटि तो वो डेल्टा एक्स होती है, तो एक्स जो मेरे पास है उसे गुणा कर दो। ओनली पूछे भिन्नात्मक त्रुटि तो केवल डेल्टा भिन्नात्मक त्रुटि ओनली क्या है, this upon this plus this by this. तो ऐसे हमको यहाँ यूज करना पड़ेगा, भाग में गुणा में सेम ही होता है। तो एक्स क्या है वो पहले आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ इसके ऐसे ही हमको काम करने पड़ेंगे। पावर के रूप में है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जैसे अपन ने पावर भी कहा था वही वैसे करना है। देखो यहाँ पर है क्या, x इक्वल टू ए की पावर एन, बी की पावर ये, इसको ए की पावर एन और बी की पावर माइनस एम कर दो। यहाँ एक्स की पावर कितनी वन है। अब ओनली जो पावर को आगे ला करके उसको आप सबसे पहले भिन्नात्मक या सापेक्ष त्रुटि रूप बदल लीजिएगा। तो वन को अपन आगे लाए तो क्या बना डेल्टा एक्स अपॉन एक्स, यहाँ एन को आगे लाए तो n into delta A upon A, यहाँ इसको आगे लेके आ गए। देखो यहाँ वन लाए तो ये one into delta x upon x आ गया, यहाँ एन को अपन आगे लागे है ना, और ये हमेशा मैक्सिमम पर निकालते हैं। तो ये है क्या actually delta x upon x maximum आपकी भिन्नात्मक त्रुटि है, जिसलिए सबको अपन जोड़ना है, सबको माइनस को भी जोड़ना है, माइनस को भी जोड़ना है, ध्यान दे लो। मैक्सिमम जब पूछे ना क्वेश्चनों में तो हमको सबको यहाँ पे प्लस माइनस लाते हुए आपको ये मैक्सिमम निकालनी होती है, जितनी भी आपके पास पावर है सबको प्लस करते हुए आपको निकाल लेना है।
तो देखो जैसे मान लो हमारे क्वेश्चन है कि गोले की त्रिज्या के मापन में त्रुटि पॉइंट पांच परसेंट है रेडियस के मापन में। तो यहाँ देखें आपको दिया हुआ क्या है, आपको दे रखा है delta R upon R into सौ बराबर पॉइंट पांच है, यानी इस पूरी संख्या का मान हमारे पास पॉइंट पांच है। आपको निकालना है एक इसमें एरिया में, तो सरफेस एरिया गोले का होता कितना, फोर पाई आर स्क्वायर होता है ना, फोर पाई आर स्क्वायर. इसका मतलब यहाँ एरिया किसके समानुपाती है, आर स्क्वायर समानुपाती है। तो कैसे लिखेंगे इसको, यहाँ पावर वन है ना, तो आप लिखा डेल्टा ए अपॉन ए, तुरंत इसको गुणा कर दो सौ से बराबर, यहाँ इसकी पावर दो आगे लाओ, two into delta R upon R into hundred. अब ये देखो delta R upon R into hundred बराबर पॉइंट पांच है, तो इसको पॉइंट पांच से गुणा करेंगे तो दो इंटू पॉइंट पांच कितना, एक पॉइंट जीरो एक परसेंट का इसमें आपका एरर आ जाएगा। आयतन में निकालना है तो कोई समस्या नहीं है, बी वॉल्यूम समानुपाती आर की पावर तीन आएगा, है ना, V four by three pi R cube, तो यहाँ ओनली पावर को वन लाएंगे तो इसको अपन बदलेंगे तो यहाँ हमारे पास तो delta V upon V into hundred is equal to, ये थ्री को अपन आगे लाएं तो थ्री इंटू कितना, delta R upon R into hundred, ये मेरे पास है पॉइंट पांच, तो तीन को पॉइंट पांच से गुणा करोगे तो पांच तीन पंद्रह, एक पॉइंट पांच परसेंट इसमें आपकी एरर आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, NEET के लिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इसमें देखिए आपको क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सरल लोलक का आवर्तकाल T is equal to two pi root L by G से दिया जाता है। ठीक है भाई, तो इसका मैंने पहले यही स्क्वायर कर लिया, टी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया तो four pi square L by G, और इसमें आपसे जी में परसेंटेज चेंज पूछा गया है, तो जी को अपन यहाँ ले लेते हैं, टी स्क्वायर यहाँ आ जाएगा। तो ऐसी स्थिति में देखो जी हमारे पास बना फोर पाई स्क्वायर, ये हो गया आपका L upon T square. Four pi square एक कांस्टेंट है तो आप इसको प्रोपोर्शनल रूप में लिखेंगे तो क्या बना देखो, जी की पावर तो वन है और एल का पावर कितना वन हो जाएगा, फोर पाई स्क्वायर कांस्टेंट है और टी की पावर माइनस का टू बन जाएगा। ओके, और <clears throat> इसको मैं यहाँ अगर मैक्सिमम फ्रैक्शनल चेंज में कन्वर्ट करता हूं तो मैक्सिमम इसमें एरर कितनी पॉसिबल है, तो डेल्टा जी अपॉन जी, ये फ्रैक्शनल चेंज, इसको अपन ने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो बन गया परसेंटेज चेंज, ये अपन लिखा मैक्सिमम तो प्लस माइनस, और जितने भी यहाँ पे होता है सारा वैल्यू प्लस का माइनस का सबको हमको प्लस करते हुए यूज कर लेना है। ओके, इसलिए हमने यहाँ पे ये मैक्सिमम लिखा है तो सारा प्लस हो जाएगा, ठीक है, उसमें फिर माइनस का आपने यूज नहीं करना है, सबको अपने को ऐड करते हुए चलना है। ओके, अब देखो सबसे बड़ा इसमें क्वेश्चन में जो आपको क्लिक करना है क्वेश्चन को, देखो ऐसे करना है। देखो एल यहाँ पे है दस सेंटीमीटर, ठीक है, लंबाई है वो दस सेंटीमीटर है सिंपल पेंडुलम की, जिसकी शुद्धता एक मिलीमीटर है। इसका मतलब इसको जिस जिस भी उपकरण से मापा जा रहा है उसकी लिस्ट काउंट कितनी है, वन मिलीमीटर है। उसमें मैक्सिमम एरर कितनी पॉसिबल है, वो वन मिलीमीटर है, मैक्सिमम एरर इसकी वन मिलीमीटर होगा। तो यहाँ देखो ये तो हो गया हमारे पास क्या, डेल्टा एल।
और ये है एल, पर यहाँ पे देखो ये है सेंटीमीटर में और ये हमारे पास है किसमें, मिलीमीटर में है। और जब भी हम यूज करेंगे तो सिस्टम ऑफ यूनिट आपका सिमिलर होना जरूरी है। तो अगर मैं यहाँ डेल्टा एल को वन मिलीमीटर यूज करता हूँ, वन मिलीमीटर, तो ऐसी स्थिति में एल हमारे पास क्या हो जाएगा, एल है टेन सेंटीमीटर, इसको बदलना है मिलीमीटर में, तो एक सेंटीमीटर होता है आपका टेन मिलीमीटर, तो टेन इंटू टेन ये हो गया आपका हंड्रेड प्लस ये आपका two into delta T upon T. अब टी तो यहाँ पे टाइम पीरियड आवर्तकाल है, डेल्टा टी क्या है, आवर्तकाल को मापने में होने वाली एरर है। अच्छा, अब इसके लिए क्या दे रहा है, दोलन का आवर्तकाल पॉइंट पांच सेकंड है, यानी हमको आवर्तकाल टी दे दिया गया है, ये तो है हमारे पास पॉइंट फाइव सेकेंड, तो यूज करना ही पड़ेगा। पर साथ में एक बात और लिखी है कि सौ दोलन के लिए आवर्तकाल का मापन जिस कलाई घड़ी से करते हैं उसका न्यूनतम वो एक न्यूनतम एक सेकंड माप सकती है, यानी उसका न्यूनतम माप कितना, एक सेकंड, वो उसका लिस्ट काउंट है, और लिस्ट काउंट के बराबर उसमें मैक्सिमम एरर हो सकती है, इसलिए डेल्टा टी जो है वो एक सेकंड है। पर यहां सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें जितनी बार अपन मापन करते हैं उतनी ही गुना कम आपकी एरर हो जाती है। तो ध्यान दो, देखो यहां कई बार क्वेश्चन आता है कि एन ओसिलेशन का कुल समय टी है, जैसे बोला कि 20 ओसिलेशन का टाइम है वो 200 सेकंड है, तो अपन आवर्तकाल निकाल सकते हैं ना। तो आवर्तकाल कितना हो गया, देखो ये हो गया टी बराबर कितना, ये कुल समय है अपॉन कितना है, ये टोटल नंबर ऑफ ओसिलेशन है। ओके, फिर है डेल्टा टी, ये है डेल्टा टी, ये है आपकी मापन में त्रुटि, और अपॉन यहाँ कितने बार अपन ने ओसिलेशन किए, तो ये हो गया। तो अगर हमको यहाँ डेल्टा टी जो एरर हो रही है, जितनी बार हम उसमें मापन करते हैं उतनी उतने ही गुना वन अपॉन के रूप में आपका जो एरर है वो कम हो जाता है। तो यहाँ T equal to T by N है या डेल्टा टी मेरे पास डेल्टा टी अपॉन एन हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चंस में क्या रिक्वायरमेंट है, वो बड़ा इश्यू है। आपको यहाँ पे आवर्तकाल दे रखा है तो डेल्टा टी चाहिए, तो डेल्टा टी तो कितना है, डेल्टा टी हमारे पास डेल्टा टी अपॉन एन, तो अपन इसको यहाँ पे काम में ले लेंगे। तो डेल्टा टी के स्थान पे आपको लिखना पड़ेगा डेल्टा टी, यानी उसके मापन में जो अधिकतम त्रुटि है वो वन सेकेंड, तो वन अपॉन कितनी बार आपने ऑसिलेशन लिए हैं, सौ बार, सौ दोलन के लिए है तो आपने सौ लिख दिया। ओके, अब इसको हम क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं और अब सोल्व कर लेंगे। कई बार क्या होता है, आवर्तकाल दिया नहीं होगा, जब आवर्तकाल दिया नहीं हो उस समय क्या करेंगे आप, उस समय तो डेल्टा टी अपॉन टी करेंगे ना, तो जो डेल्टा टी अपॉन एन, यहाँ भी टी बाई एन, एन से एन कट जाएगा तो डेल्टा टी अपॉन टी आ जाएगा। उस कंडीशन में आपको सिर्फ और सिर्फ ये है कि कुल समय कितना है, यानी एन ऑसिलेशन का कुल कितना समय है और उसमें जो लिस्ट काउंट कितनी है वो काम में लेते हुए आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना। उस समय कितनी बार आपने ऑसिलेशन लेकर के, रीडिंग लेकर के आपने ऐसा करा है, जी फाइंड किया है, वो आपको नंबर ऑफ ऑसिलेशन काउंट नहीं करने हैं, उनको काम में नहीं लेना है। ओके, इसलिए इस तरह से आप ध्यान देंगे। अब इसको सॉल्व करें हम लोग, तो अगर मैं इसको तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूँ डायरेक्ट अंदर, तो ये तो मिलीमीटर में था, ये आपस में कैंसिल हो गया। तो देखो अगर मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई करता हूँ, इसको भी करता हूँ, इसको भी करता हूँ, तो यहाँ तो one upon hundred into hundred तो हो गया वन, प्लस यहाँ मेरे पास जो कितना है ये है एक्चुअली दो बटा सौ इंटू ये है पॉइंट पाँच, तो नीचे पॉइंट पाँच को सौ से गुणा करते हैं तो हमारे पास वैल्यू हो गई कितना पचास इंटू कितना सौ। ओके, पचास को इसे उड़ाओ कितना दो, दो और दो चार, चार प्लस एक कितना पाँच परसेंट। तो पाँच परसेंट यहाँ पे मैक्सिमम एरर पॉसिबल है। ये ढंग से आपको काम करना ही पड़ेगा, बस ध्यान देना पड़ेगा कि यहाँ पर इसकी वैल्यू कैसे लिखनी है। तो टी दे रखा हो तो डेल्टा टी आपको लिख देना है, और अगर दोनों ही रूप में दे रखे नहीं हो तो आप अपॉन कर दें, only delta T upon T use करेंगे तो आप क्वेश्चन है वो हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, बढ़े आगे भाई। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, इसमें है किसी प्रयोग में चार राशियों ए बी सी तथा डी के मापन में क्रमशः एक परसेंट, दो परसेंट, तीन और चार परसेंट की त्रुटि होती है। एक राशि पी का मान निम्न रूप से परिकलित किया जाता है, परिकलित किया जाता है, पी इज इक्वल टू है A cube B square upon C D. तो पी के मापन में परसेंटेज त्रुटि कितनी होगी, एरर कितना उसमें होगा, ये हमको बताना है। ओके, तो देखो यहाँ पर मापन में त्रुटि, एक तो था परसेंटेज चेंज, वहां तो आपको प्लस का प्लस माइनस का माइनस लेना पड़ता है, और वहां बहुत अलग होता है, आपने इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऐसा कुछ लिखा होता है। यहाँ तो सिंपल परसेंटेज चेंज है, और ऐसे में हमेशा मैक्सिमम आपको परसेंटेज लेना पड़ता है। तो देखो यहाँ पर है एक्चुअली क्या कि P जो है वो है P is equal to हमारे पास है A cube B square C की पावर माइनस वन और D की पावर माइनस का वन। ये सिंपल आपका प्रोपोर्शनल रिलेशन है, और इसकी पावर हमारे पास कितनी है वन। इसको अपन लिखते हैं परसेंटेज चेंज के फॉर्म में, तो यहाँ पावर को अपन आगे ले आते हैं, तो हम क्या लिखें वन इंटू कितना delta P upon P into hundred, okay is equal to यहाँ थ्री को अपन आगे लेंगे तो three delta A upon A और फिर इंटू हंड्रेड सबको करना है, ये लो हंड्रेड, फिर आप लिखें प्लस, पावर को प्लस आ गया तो टू इंटू कितना delta B upon B into hundred, okay फिर अपन ले माइनस का वन, तो माइनस का वन इंटू कितना delta C upon C into hundred, फिर माइनस का वन इंटू कितना delta D upon delta D upon D into hundred. ये हमारे पास फॉर्मूला बन गया। अब देखो जब भी परसेंटेज चेंज के ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो हमेशा हमको मैक्सिमम एरर है वो फाइंड करनी होती है। तो जैसे ही मैं इसको लिखता हूं maximum maximum percentage change, maximum percentage change Maximum percentage change in P, तो P में अधिकतम प्रतिशत त्रुटि आपको निकालनी होती है, तो सबके सब चिन्ह आपको प्लस में ले लेने हैं। अब देखो ये प्लस में सारे प्लस में करने हैं, तो यहाँ ये क्या है, ए का परसेंटेज चेंज, तो थ्री इंटू हमने क्या लेना, ए में तो कितना बेटे वन, तो वन से मल्टीप्लाई कर दिया, ओके प्लस ये है टू इंटू बी का कितना परसेंटेज है टू, तो टू से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ओके प्लस यहाँ अब इसको सारों को प्लस में लेना है, तो वन इंटू सी का परसेंटेज हमारे पास कितना है थ्री, इसको थ्री से अपन ने ले लिया प्लस, उसके बाद देखें हमारे पास कितना है फोर, तो ये ये भी प्लस करना है, तो वन इंटू फोर, ओके। अब सबको आप ऐड कर दीजिए, तो ये हो गया आपका three plus four plus three plus four is equal to ये आपका सेवन प्लस सेवन, ये हो चुका है फोर्टीन परसेंट, तो फोर्टीन परसेंट यहाँ पे एरर हो जाएगी, ठीक है भाई। तो अब ये जो आपका फर्स्ट क्रैश कोर्स का सेशन था जिसमें हम लोगों ने यूनिट्स और मेजरमेंट के रूप में बात करी है, तो इसमें हमने काफ़ी प्रयास किया है कि जितने क्वेश्चंस आपके NEET में आते हैं उसके आसपास की पूरी थ्योरी को भी हमने आपको डिस्कस करवाया, साथ में जो क्वेश्चंस आते हैं मोस्टली हमने उनको भी एज एन एग्जाम्पल है उनको आपको बताने की कोशिश करी है। तो आप भी जैसा कि हमने बताया था आपको कि जो गुणनीति के कुछ वीडियो आपको दे रखे थे 45 वीडियो फिजिक्स के अंदर, तो उसी में उस गुणनीति के अंदर आप यूट्यूब पे जाएंगे तो उसी के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका एक पीडीएफ फाइल मिलेगी, उसमें 45 क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं, उनको भी आप सॉल्व कर लीजिएगा, जिससे कि आपका और थोड़ा सा काम अच्छा हो जाए, क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपकी ठीक हो जाए। ओके, तो अब हम इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं। ओके, थैंक यू, जय CLC.